जो लोगों के अंदर जो तासुर है वो ये है कि कंसल्टेंट हजरात जो हैं या कंपनीज जो हैं वो एजेंट की तरह काम करते हैं, उनको एजेंट भी नॉर्मली कहा जाता है।
हम्म जी जी।
इन अ स्लैंग लैंग्वेज जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में होती है कि जुगाड़ के अंदर जो है ना वो आपके है और वो वहाँ पर एम्बेसी में लोग बैठे हुए हैं, तो लोग बाकायदा तकाजा करते हैं, क्योंकि जो नॉन क्वालिफाइड एजेंट कंसल्टेंट्स और ख़ास तौर पर अपर साइड के ऊपर उनके यहाँ नाइन्टी नाइन परसेंट लोग जो है वो फ्रॉड इसीलिए करते हैं कि आगे वाले को पता नहीं है और एजुकेट नहीं है और वो उसको अपना सब कुछ समझ रहा है कि मैं यूएस की पिटिशन खुद बना रहा हूँ, being founder, director, senior immigration consultant, having good name in the market, मैं खुद लीड कर रहा हूँ, ये चैलेंज कोई नहीं कर रहा।
हम्म हम्म उसके जुगाड़ हैं। हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
सिर्फ ये नहीं है कि कमाना, जहाँ आपका काम सिर्फ आ जाता है तो फिर आप अच्छे बुरे को छोड़ देते हैं।
हम्म
अक्सर लोग मुझसे नाराज़ भी रहते होंगे कंसल्टेंट को, आप आप खुद भी कंसल्टेंट हैं और घसीटते रहते हैं।
हम्म
बट थिंग is that कि मैं सिर्फ हकाइक से पर्दा हटा रहा होता हूँ, मैं बता रहा होता हूँ कि तरतीब क्या है लोगों को समझने की, चीज़ें करने की, वो किसी से भी जाके करे।
हम्म हम्म
There are number of good consultants you know in the market, वो uh, भी काम कर रहे हैं, लेकिन इन सब का जो तरीक़ेकार होगा वो यही होगा कि वो प्रोमिसेस पे नहीं काम करते।
हम्म। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट Ali Qasim और बिज़नेस पॉडकास्ट के अंदर जो हमारी पहली एपिसोड है उसमें आपके सामने हाजिर हूं। हमारा बिज़नेस पॉडकास्ट का जो मकसद है वो जैसे आपसे मैंने काफ़ी सारे इंस्टाग्राम के स्टोरीज़ में भी शेयर किया था, पाकिस्तान के जो नामवर बिज़नेस पर्सनालिटीज़ हैं उनको हम अपने शो के अंदर इनवाइट करेंगे और उनसे पूछेंगे उनकी कारोबार की जर्नी, किस तरीके से उन्होंने कारोबार अपना स्टार्ट किया, क्या क्या मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ा और साथ साथ कौन कौन से बिज़नेस प्रोडक्ट्स वो सेल करते हैं या अपनी सर्विसेज देते हैं। आज के जो हमारे गेस्ट हैं उनका नाम है Adil Ismail साहब, ये फाउंडर हैं Superior Consulting के। माशाल्लाह से इनका बीस साल से ज़्यादा का इनका तजुर्बा है कंसल्टेंसी का, साथ साथ इनके सोलह हज़ार से ज़्यादा इनके सक्सेसफुल क्लाइंट्स हैं और एक अच्छा इनका माशाल्लाह से एक पोर्टफोलियो उनका बिल्डअप है और ये इनकी थर्ड जनरेशन माशाल्लाह इनके जो बेटे हैं वो भी अबू बकर वो भी इस फील्ड के अंदर हैं, इनको ज्वाइन कर रहे हैं और थर्ड जनरेशन के साथ ये पाकिस्तान के अंदर एक अच्छी कंसल्टेंसी अपनी चला रहे हैं। काफ़ी सारे टीवी शोज़ के अंदर, काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स के अंदर भी आपने इनको देखा होगा, ये प्रेजेंट होते हैं और अपनी सर्विसेज के बारे में आप लोगों को आगाही देते हैं। तो ये शो स्पेशली मैं बोलूँगा स्टूडेंट्स के लिए और वो लोग वो लोग वो फैमिलीज़ जो कि पाकिस्तान से इमिग्रेशन करके माइग्रेट करके जाना चाहते हैं उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ये लाजमी आप पॉडकास्ट देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम अली।
अच्छा सर, शुक्रिया आपका इस शो में आने के लिए, अपना वक्त देने के लिए। अच्छा सर, हम आ, सबसे पहले हम आपसे सवाल करते हैं कंसल्टेंसी के बारे में, आपकी जर्नी के बारे में। आपने कौन से ईयर में अपनी जर्नी स्टार्ट की? माशाल्लाह से आपकी अभी थर्ड जनरेशन आपकी जो है वो इस फील्ड के अंदर आपके साथ है, तो सबसे पहले अपनी जर्नी हमसे स्टार्ट कीजिएगा।
जी हाँ, बिल्कुल ऐसे। बेसिकली तो मैंने 2004 में जो है ना कंपनी इस्टेब्लिश की थी Superior Consulting, फिर 2005 में इसको प्राइवेट लिमिटेड किया और उस वक्त से अभी तक जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली चल रही है।
माशाल्लाह, ठीक है।
और एक बात जो सबसे ज़्यादा मैं बता भी देता हूँ और, आ, और आपने भी माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त इंट्रो दिया है कि My father was also a consultant.
हम्म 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 जी।
ये बात बहुत से लोगों को जो न्यू जनरेशन है या वैसे जो मुझे पुराना जानते हैं तो उनको तो पता ही है, लेकिन नए लोगों को नहीं पता।
हम्म। हम्म।
ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि लेगेसी को फॉलो करना और कैरी करना ये बड़ा जो है ना वो जान झोंकों का भी काम है, क्योंकि आपके ऊपर ज़िम्मेदारी बहुत होती है।
हम्म। ज़रूरी होता है। बिल्कुल।
और जो जो इंडस्ट्री हम होल्ड कर रहे हैं, जिस इंडस्ट्री के अंदर हम हैं, एक तो बहुत ही हर हर ही मैं कहता हूँ कि प्रोफेशन होता है थैंकलेस, लेकिन ये ज़्यादा ही है।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म। हम्म। हम्म।
और इसके अंदर ऑब्वियसली आप ज़रा सी भी होता है गलती की गुंजाइश कम होती है कंसल्टेंट क्लाइंट के पर्सपेक्टिव से मैं बात करूँ तो वो आपको बिल्कुल ही आपका ज़ीरो कर देता है मामला।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप बहुत मेहनत से, और वो उसी वक्त हो सकता है, मैंने एक पॉडकास्ट में कहा था किसी को, जब तक आप अपने प्रोफेशन से, चाहे आप किसी भी प्रोफेशन में हो, अपने प्रोफेशन से इश्क ना करें।
हम्म। बिल्कुल।
थोड़ा फ़र्क है मोहब्बत करना और लाइक करना। इश्क होता है कि आप बहुत सब चीज़ों से बालातर होकर जो है ना उसमें काम पे लगते।
हम्म।
तो वो मैं समझता हूँ मैंने थोड़ा सा ये काम किया है और मैं अभी तक भी करता हूँ, इसको लीड करता हूँ।
ठीक है।
मेरे स्टाफ मेंबर्स हों, चाहे चाहे क्लाइंट हों, चाहे ऑडियंस हों, हमने कोशिश की कि ना लोगों को अवेयरनेस ज़्यादा दें, कंसल्टेंसी का मकसद और मतलब पता हो।
हम्म। हम्म। सही।
अनफॉर्चुनेट है हमारे यहाँ कि जो लोगों के अंदर जो तासुर है वो ये है कि कंसल्टेंट हजरात जो हैं या कंपनीज़ जो हैं वो एजेंट की तरह काम करते हैं, उनको एजेंट भी नॉर्मली कहा जाता है, आप कह सकते हैं, बट हमारे यहाँ जो कॉन्सेप्ट है वो एजेंट का बड़ा डिफरेंट है।
हम्म। जी जी। हम्म।
वो एजेंट है, वो जो है ना कश्ती लेके आएगा और आपको पार लगा देगा।
बिल्कुल ऐसा ही है।
उसके जो है इन अ स्लैंग लैंग्वेज जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में होती है कि जुगाड़ के अंदर जो है ना वो आपके है और वो वहाँ पर एम्बेसी में लोग बैठे हुए हैं, तो लोग बाकायदा तकाजा करते हैं, क्योंकि जो नॉन क्वालिफाइड एजेंट कंसल्टेंट्स और ख़ास तौर पर अपर साइड के ऊपर उनके यहाँ 99% लोग जो है वो फ्रॉड इसीलिए करते हैं कि आगे वाले को पता नहीं है और एजुकेट नहीं है और वो उसको अपना सब कुछ समझ रहा है।
हम्म। हम्म। उसके जुगाड़ हैं। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
माई बाप जिसको कहते हैं, जिस तरह से कह रहे होते हैं कि अब आप नहीं करना जो करना है, तो उस वहाँ पर झांसा ज़्यादा आ जाता है क्योंकि आप एजुकेट नहीं कर रहे, आप इवेलुएट नहीं कर रहे, आप ये नहीं कर रहे being a good doctor, good you know lawyer और या गुड कंसल्टेंट।
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म। बिल्कुल।
ये हजरात जब आप नब्ज़ देखें तो बता दें कि आपके पास मर्ज़ क्या है। जब नब्ज़ देखें या आपको इवेलुएट करें तो आपको बता दें कि आपके आपका जो है वो इलाज हो भी सकता है या नहीं हो सकता।
बिल्कुल। बिल्कुल।
नो करने की हमें आदत नहीं है, बिकॉज़ जितना भी जितना भी कंपनी कर होती है, अक्सर लोग मुझसे नाराज़ भी रहते होंगे कंसर्न को, आप आप खुद भी कंसर्न हैं और घसीटते रहते हैं।
हम्म। हम्म।
बट थिंग इज़ दैट कि मैं सिर्फ हकाइक से पर्दा हटा रहा होता हूँ, मैं बता रहा होता हूँ कि तरतीब क्या है लोगों को समझने की, चीज़ें करने की, वो किसी से भी जाके करे।
हम्म। हम्म।
There are number of good concerns you know in the market, वो uh, भी काम कर रहे हैं, लेकिन इन सब का जो तरीक़ेकार होगा वो यही होगा कि वो प्रॉमिसेस पे नहीं काम करते हैं, जिसको गारंटी है आप कहते हैं, गारंटी के सौदे नहीं करते।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप उनके पास आते हैं सर्विसेज लेने के लिए। अब वहाँ पर जो एक कंपटीशन अलग है, अगर वहाँ पर आपको कोई अच्छा कंसल्टेंट बातों से, नॉलेज से, एनवायरनमेंट से, सक्सेस स्टोरीज से, ये सारी चीज़ें आपके मायने रखते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आप देखें, मेरी बात करने से सारे लोग मेरे पास तो नहीं आ जाएंगे, डॉक्टर तो बहुत सारे हैं, अब डॉक्टर अदीब के पास तो सारे लोग नहीं इलाज करने जाएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
अफोर्डेबिलिटी देखनी होती है, रिलायबिलिटी देखनी होती है, उसका अपने काम के अंदर कितना जुत कर का वो काम करता है वो देखना होता है आपने।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा ही है।
अगर वो है और वो करता है तो फिर आपको उससे सर्विसेज लोग ज़्यादा से ज़्यादा लेते हैं। और यही मेरा काम भी है।
हम्म।
और आपको बड़ी हैरत होगी और लोगों को पता भी होगा कि मेरे यहाँ कोई डायरेक्ट वॉक इन नहीं है।
हम्म। हम्म।
मेरे यहाँ पर डायरेक्टली कोई आकर अपना केस डिस्कस नहीं करता in most of the cases.
Hmm.
Walk in फिर भी आ जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तरतीब ये है कि अगर आपकी इवैल्यूएशन नहीं होगी, अगर हमें नहीं पता होगा कि आप एलिजिबल भी हैं जो भी आप केस पर डिस्कस करना चाह रहे हैं उसके बारे में हम आपका इलाज भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
देखिए मैं हर चीज़ का हर मैं नहीं हो सकता, हर फन मौला जो उस, उस हिसाब से नहीं हो सकता कि मुझे हर किसी का इलाज आता हो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है।
हर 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 जो बीमारी के अलग अलग जो है वो डॉक्टर होते हैं।
बिल्कुल।
कैंसर का अलग होगा, ठीक है ना, ई एन टी का अलग है, तो उनका अपनी अपनी स्पेशलिटी होती है, वो अपनी स्पेशलिटी को छोड़कर दूसरे काम नहीं करता।
हम्म।
जो हमारा पोर्टफोलियो डोमेन ठीक है बड़ा वाइड है, अनलाइक डिफरेंट कंसल्टेंट्स।
हम्म। हम्म।
हम कनाडा भी देख रहे हैं, बहुत अरसे से देख रहे हैं, ऑथराइज एजेंट में रहा हूँ और उसके साथ ऑस्ट्रेलिया मैंने बहुत काम किया, मैं जाता भी हूँ आता भी हूँ।
हम्म। हम्म।
ऑस्ट्रेलिया के अंदर स्किल इमिग्रेशन, बिजनेस इमिग्रेशन हम काम करते रहे हैं। फिर अब जो आने वाले प्रोग्राम्स हैं, जिस तरह से जर्मनी का अभी जॉब सर्च आ रहा है और U S E B two N I W जो प्रोग्राम है वो बहुत वास्ट है, बहुत ज़बरदस्त है, इसलिए कि कंट्रियों का हेड यू एस ए जैसे हेड होता है तो वो कंट्रियों का जो है ना वो लीडर है, तो वहाँ पर डॉलर्स अच्छे बन जाते हैं, अपॉर्चुनिटी अच्छी मिल जाती है आपको, तो लोग प्रेफर करते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तो ये जो प्रोग्राम्स आने से जो नया प्रोग्राम हम अडॉप्ट कर लेते हैं, हमारी अडॉप्टेबिलिटी अच्छी है, तो हम जब अडॉप्ट करते हैं तो उसको बहुत अच्छे तरीके से फिर उसको कोशिश करते हैं।
हम्म। हम्म।
जब ये प्रोग्राम आते भी तो हम पहले पूरी रिसर्च करते हैं, हम इस दौड़ में नहीं लग जाते कि पहले मैंने शुरू किया बाद में शुरू किया, तो उस उससे नहीं है।
बिल्कुल।
आप डिलीवर कैसे कर रहे हैं, आप डिलीवर अगर अच्छा कर रहे हैं, नाम अच्छा है, तो मोस्ट वेलकम लोग आए मुझसे काम करते हैं और मुझे कोई एतराज़ नहीं है कोई किसी और के पास भी अगर जाके करता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
बट कुछ पैरामीटर्स जो हम चाहते हैं कि लोगों को, हर आदमी को एजुकेट होना चाहिए, एक कि सेल्स पॉइंट कम होना चाहिए।
हम्म।
आप अच्छा अच्छा जो है टीचर के पास आते हैं, अगर वो सिर्फ फ़ीस की बात करते रहे और आपको सही नहीं पढ़ाए, या किसी भी और चीज़ के ऊपर आप डॉक्टर के पास चले जाएँ वो फ़ीस पे ज़्यादा बात करें और आपको सही इलाज नहीं बताए, आप किसी मुबल्लिग के पास चले जाएँ वो आपको अच्छा बुरा नहीं बताए, आपको अच्छा बुरा बताना चाहिए, डूज एंड डोंट्स आप बताएं और उसके बाद अगर वो आपको केस देता है तो ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
देखिए हम प्रॉफिट, हम कोई नहीं कह रहे कि हम कोई पीर फ़कीर हैं कि हम जो इस तरह के advice, this is the only way कि आप अच्छा एजुकेट कर दें, अच्छा काउंसिल करें।
हम्म। हाँ, कोई चैरिटी कर रहे हैं। hmm. हम्म।
ये मैं बहुत जगहों पर कह सकता हूँ कि ना मेरा मेन मकसद सिर्फ ये नहीं है, सिर्फ मतलब वर्ड यूज़ होगा, सिर्फ ये नहीं है कि कमाना।
हम्म।
जहाँ आपका काम सिर्फ आ जाता है तो फिर आप अच्छे बुरे को छोड़ देते हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
आप ये आप कहते हैं कि यार जैसे भी हो बस आ जाए केस, सारे के सारे आ जाए, मुझसे ज़्यादा कमाने वाले कंसर्न क्या बहुत सारे होंगे, बहुत सारे फ्रॉड वाले भी आए हैं और चले गए, लेकिन आपकी सस्टेनेबिलिटी क्यों है?
हम्म। हम्म।
ये लोगों को समझना चाहिए कि, कि दस साल से आप बीस साल से दूसरे को मुवाजना करेंगे तो कई आ जाते हैं मुझे कह कह भी देते हैं अक्सर तो फिर मैं उनको ये काउंटर बता देता हूँ लोग कहते हैं यार मैं उनको लूँ और आपको क्यों ना लूँ?
क्योंकि आप क्वालिटी सर्विसेज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा बिल्कुल आपका राइट है आपको कोई नए मार्केट में भी आता है बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं तो लोग उनको भी तो लेते ही हैं ना।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अगर आपने मुझसे सवाल किया तो फिर मैं अपना तो डेफिनेटली मुकदमा तो रखूँगा ना मैं ये रखूँगा आपको बताऊँगा कि मैं बहरहाल बीस साल से ज़्यादा का अरसा गुजार चुका हूँ और ये मेरी लेगेसी है।
बिल्कुल।
मेरे पास जिनसे आप मुकाबला करने की बात करें या तो आप उनको देखें कि उनके पास भी बीस साल को तो, तो, तो मुकाबला भी बनेगा।
बिल्कुल।
वरना तो मुकाबला ही नहीं है। हैवी वेट का बैलेंस अगर वो है आप अदरवाइज़ आपकी चॉइस आप जाएँ वो अच्छा भी कर सकते हैं और करते होंगे शायद।
बैलेंस्ड होना चाहिए ना। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आप इस कंपैरिजन पे जा रहे हैं कि यार मैं उधर चले आऊँगा आप थोड़ा पैसे कम कर दें।
हम्म।
पीसी होटल अपने पैसे नहीं कम करेगा मेहरान होटल के सामने।
बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल।
ठीक है उसकी अपनी एक चीज़ है। तो इसलिए ये चीज़ों को जो है वो समझना बहुत ज़रूरी होता है और मैं कोशिश करता हूँ कि जब भी आऊँ जब भी बात करूँ तो कोई ऐसा पैगाम ज़रूर दे दूँ समझाने के लिए कि काउंटर्स क्योंकि काउंटर्स तो बहुत बनते हैं।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे लोग बहुत सारे सवाल लेके आते हैं। अब जो अब अब तक जो मैं समझा हूँ ज़्यादातर तो जो अगर मुझसे ही करना चाह रहा हूँ मुझसे ही सवाल कर रहा है तो वो ये उसकी कोशिश होती है कि पैसे कम हो जाए थोड़ा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि तो वो अपनी जगह पर है, वो अपना नेगोशिएट करते हैं, हम कर लेते हैं।
हम्म।
बट आपने अगर दोनों अच्छाई और बुराई बता दी इवैल्यूएशन बता दी और चांसेस बता दिए nobody can give you the guarantee अगर मैं कह रहा हूँ कि अली आपका केस जो है वो पॉजिटिव है पॉजिटिव होने एक अलग चीज़ है ना, काबिल इलाज है तो इसका मतलब ज़रूरी तो नहीं कि आप खुदा बन गए।
हम्म। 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 हम्म।
आप ना एम्बेसी ऑफिसर हैं, ना यू आई सी एस के ऑफिसर हैं, ना सी आई सी के ऑफिसर हैं, कोई ऑफिसर नहीं है कि जो आपको स्टैम्प उठा के देंगे और वो भी इतनी सी कम कीमत में।
हम्म। बिल्कुल।
तो फिर तो बहुत ठीक ठाक पैसे होने चाहिए अगर मैं अगर अपने घर में बना के दे रहा हूँ।
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है।
आप आ रहे हैं सर्विसेज लेने के लिए।
बिल्कुल।
सर्विसेज में कमी कोताही हो सकती है और उसमें इम्प्रूवमेंट भी हो सकती है।
हम्म। हम्म।
मैं हर गलती से सीखने की कोशिश करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि नेक्स्ट ना दोहराई जाए, लेकिन इंसान भी अपनी जगह पर है ना, एक मखलूक है आपकी ठोक।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन बीस साल में क्यों आप जब ढूँढने जाते हैं, इंटरनेट तो बीस साल से पहले शायद मेरे ख्याल से आ चुका होगा, लेकिन बीस साल के अंदर ये चैलेंज है लोगों के बाद के बाद आप मुझे ऑथेंटिक बीस नेगेटिव रिव्यूज़ लेके आके दिखाएं, कोई वजह होगी ना।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और अगर कहीं होती भी, अगर राइवल्स करने की कोशिश भी करें कुछ तो उनको काउंटर जवाब भी मिलेगा, मतलब काउंटर हम ज़रूर देंगे, क्योंकि अगर और या फिर कोई देखिए मुझे कोई बंदा किसी को भी ये इतना भी जंगल का कानून नहीं है कि कोई किसी के ऊपर भी आकर कीचड़ उछाल के विदाउट एनी एविडेंस चले जाएगा, जबकि लेजिटिमेट अदरवाइज तो फिर आप वल्नरेबल हैं, कोई भी कोई किसी के साथ काम नहीं कर सकेगा, क्योंकि आप बोलेंगे अली मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं तुम्हारे खिलाफ लिखता हूँ।
That's a big challenge. हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म।
तो ये होता है, लोग क्योंकि सेंसिटिव बिजनेस है, लोग समझते हैं कि हम आसानी के साथ जो है ना किसी को मरूब कर लेंगे या डरा देते हैं या इस तरह की बात करते हैं, लेकिन लेजिटिमेट कंसर्न्स के साथ ये नहीं होने वाला, ना होता ज़्यादा।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म। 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 हम्म।
तो हमारी कोशिश ये है कि लोगों को ये एजुकेट कर दें, और इसी सिलसिले के की कड़ी है कि मैं बहुत ज़्यादा अपीयरेंसेस बुलाए भी जाते हैं, जाते भी हैं बहुत जगहों पर, और हर जगह पर हम अपनी ये जो दुख है उसका इजहार कर देते हैं कि भाई आपको किस तरह से बचना चाहिए लोगों के साथ और कैसे परखना चाहिए, क्योंकि अब बहुत डिफरेंट चीज़ें हो गई हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पहले अभी आपने बीच में सुना होगा, नाम मैं नहीं लूँगा किसी कंपनी का, वो बंद हो गई हैं अभी, उनको चीज़ें की थी। हमने उनको बहुत शुरू में काउंटर किया, मैंने उनको तो नहीं किया, मैं स्कैम को काउंटर करता हूँ एक्चुअली।
हम्म।
कोई फ्रॉड है उसके बारे में लोगों को एजुकेट कर देता हूँ, उसको काउंटर किया हमने।
कि जो सर्विसेज आप लोग दे रहे हैं आगे जाके प्रॉब्लमेटिक होगी।
हाँ, किसी कंपनी को तो नहीं करना, क्योंकि मेरी कंपनी से किसी से लड़ाई नहीं है, ठीक है ना।
हम्म।
आ, कोई ऐसी बात करना या ऐसा काम करना कि जिसके अंदर हमें ये लगे कि और हमें क्लाइंट्स आगे आके बताएं कि यूँ हो रहा है, ऐसा हो रहा है, तो फिर मेरा बनता है कि मैं बीइंग अ पायनियर या जो है ना एक्सपीरियंस या लेगेसी जो लेके चल रहे हैं उन, उन लोगों की फिर जिम्मेदारी होती है कि वो थोड़ा सा बात करें, एजुकेट करने की कोशिश करें।
हम्म। हम्म।
हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आप किसी को कन्विंस नहीं कर सकते या नहीं, लेकिन आप अपनी सी कोशिश तो ज़रूर करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उससे बहुत से लोगों को फ़ायदा होता है और हुआ है एक्चुअली।
हम्म।
बहुत से लोगों की हमने जान बचाई कि जो जा जाके जॉब ऑफर के कनाडा की, ये ये दो अभी 2020 के बाद से आपको पता है, पैंडमिक के बाद से जो क्रेज और फिर हमारा जो जो रजीम चेंज सिस्टम है और पॉलिटिकल सिचुएशन है, फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा है।
हम्म। उसके बाद ज़्यादा रुझान बढ़ गया लोगों का।
ऐसे ऐसे लोग भी जो है वो इस इस इंडस्ट्री में आए हैं हमारे पास जो कुछ भी नहीं करते थे या कोई और काम करते थे, उन्होंने कहा यार पैसा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उनमें से आप सत्तर अस्सी परसेंट वो लोग होते हैं जो पैसा बनाते हैं या तो भाग जाते हैं या बंद हो जाते हैं या बंद करा दिए जाते हैं।
हम्म। हम्म बिल्कुल ऐसा ही है।
तो इससे पैसा बनने के उसमें जो है ना बहुत आसान बिजनेस कहलाता है ये, क्योंकि हर बंदे की डिमांड ज़्यादा है ना।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। डिमांड ज़्यादा है।
यही एक जो है ना वो मुल्क आप स्विट्ज़रलैंड हो जाए तो आप बताएंगे कौन जाएगा, तो कंसल्टेंट तो वैसे ही बंद हो जाएंगे।
बिल्कुल। और क्लाइंट ये चीज़ मेरे ख़्याल से इतनी ज़्यादा श्योरिटी नहीं देखता, वो आप वाली बात कि अगर आपके अगर चार्जेस जो कि ऑथेंटिक हैं, क्योंकि आपका एक एक्सपीरियंस है, आपके पास रजिस्ट्रेशन है।
हाँ देखिए, एक चीज़ की वैल्यू तो होगी ना, और उसका कॉस्ट ऑफ बिजनेस भी होगा।
बिल्कुल। तो वो उनके पास चले जाता है जो कि मेरे ख़्याल से मार्केट में नए हैं और जो, जो कि मेरे ख़्याल से रजिस्टर्ड भी नहीं है।
ऐसे। हाँ अच्छा, और बहुत बड़ी साइकी मैंने जो बहुत बहुत ऑब्जर्व किया है बहुत जगहों पर, वो ये है कि ना जो क्लाइंट आता है वो सिर्फ जवाब चाहता है, अच्छा, और बहुत रेयर रेयर होता है कि वो उसको ड्यू डिलीजेंस उसकी करे या उसको समझने के लिए उसके ऊपर गौर करे।
हम्म। बस हाँ हाँ मिल जाए। हम्म। हम्म।
मिसाल के तौर पर कहे कि यार वो वाला कंसल्टेंट तो मुझे अप्रूवल दिखा रहा है,
हम्म।
अच्छा अप्रूवल अगर दिखा रहा है तो आपने कौन सा उसको वेरीफाई करनी है जाके?
ट्रू।
मेरे पास भी अगर कोई सर्टिफिकेट लगा हुआ था या है तो आपने कौन सी करनी होती, तो ये मुझे पता है ये साइकिल, तो मैं इस पर मैं अपनी स्किल्स पे बात करता हूँ।
हम्म।
मैं मैं अगर आपको लगता है एज एज अ क्लाइंट कि ये बंदा जो है मुझे रिप्रेजेंट कर सकता है, ये मुझे टाइम भी दे सकता है, ये मुझसे बात कर सकता है, मेरे एडवाइज़र है, एडवाइस अच्छी कर सकता है, तो आपको उसके ऊपर जाना चाहिए, ना कि हमें ये चीज़ देखे मुझ समेत यह बड़ा अच्छा खूबसूरत ऑफिस बना दिया।
हम्म। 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 बिल्कुल।
ऑफिस खूबसूरत बनाना आपकी ज़रूरत है, और लेकिन उससे मरूब होना आपकी ज़रूरत नहीं होना चाहिए कि आपने कहा यार बहुत ही अच्छा खूबसूरत ऑफिस बना हुआ है, अब तो मैं केस इसी को दूंगा।
हम्म। Sir as a client basically हमारी ऑडियंस भी इस चीज़ से जो है थोड़ा सा उनको एक नॉलेज मिल जाएगी। एज अ क्लाइंट उनको ये देखना चाहिए कि आपने बिल्कुल ठीक बोला कि ऑफिस वगैरह ये तमाम चीज़ें जो सामने शख्स बैठा है उसकी पर्सनालिटी से बेटर ये है कि उनका एक्सपीरियंस और उनके सक्सेसफुल केसेस देखे जाएंगे।
इसमें जी हाँ और वकील का काम क्या, हमारा तो वकालत टाइप काम है ना।
बिल्कुल ऐसा ही है।
अगर आप देखें ना, मिसाल के तौर पर बहुत आर्गूमेंट्स, मैंने तो मैंने तो इतने आर्गूमेंट्स हैंडल किए हैं और आते हैं, और और, और फॉर्चुनेट ये है कि मैं विन इसलिए भी कर जाता हूँ कि आप लॉजिकल जब बात करते हैं।
हम्म हम्म
अव्वल तो जिसने मुझसे बात नहीं की वो तो नहीं मुझे समझ सकता, क्योंकि I am not a Pepsi brand के मैं हर हर घर में हूँ। बट जब भी ये है, ये दावा ज़रूर करता हूँ कि अगर, और मैंने एक जगह भी पॉडकास्ट में, अपने हमारे पॉडकास्ट में मैंने कहा था कि चैलेंज है कि जो हजरात हमें अगर टारगेट करने की कोशिश भी अगर करते हैं फॉर एग्जांपल, तो उनको भी चैलेंज है।
हम्म हम्म
आपके पास दस क्लाइंट आते हैं, आप बोलें सुपीरियर भी जाएँ, और मेरे पास आते हैं तो मैं भी बोलूँगा आपके पास जाते हैं।
हम्म
ये गारंटी है कि उसमें से आठ नौ लोग जो है वो मेरे पास ही आएंगे। अब ये इस बात की नहीं है कि मैं कोई बहुत प्राउड से बोल रहा हूँ, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि मुझे पता है कि मार्केट के अंदर सेल्स ज़्यादा होता है, मार्केट के अंदर नॉलेज कम होती है, मार्केट के अंदर ऑनेस्टी की बहुत कमी होती है, और वो जो जो आप देना चाहते हैं नॉलेज वो लोगों तक नहीं पहुंचती कि काम करने।
हम्म हम्म
और फिर सर्विसेज देखिए, at the end day services count होगी, वो उसमें ऊपर नीचे हो भी सकता है, कुछ हो सकता है, लेकिन मुस्तकिल नहीं होना चाहिए।
हम्म बिल्कुल।
सौ में से पचास लोग, अस्सी लोग नहीं आपके बर्बाद होने चाहिए, ठीक है ना।
हम्म
ह्यूमन एरर्स की वजह से या कहीं ह्यूमन लैकिंग की वजह से कभी कभी अगर हो जाता है, दैट्स ऑल ओके, होना वो भी नहीं चाहिए, लेकिन हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड तो कोई भी किसी को दुनिया में ना सेटिस्फाई कर सकता है ना रिजल्ट दे सकता है, चाहे कोई भी बड़े से बड़ा ब्रांड की आप बात करें, लेकिन उसकी कोशिश कौन कर रहा है, उसकी कोशिश अगर वो कर रहे हैं, जिस तरह से आप कहते हैं कि यार मैच में जान मार के हारे, हार भी तो हारते तो वो भी हैं, लेकिन अगर आपने जान नहीं मारी और नज़र आया कि फिर लोग तो फिर उंगली उठाएंगे उसके ऊपर।
बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ये एक कॉन्सेप्ट है कि लोगों को ये देखें कि अगर कोई एम बी बी एस डॉक्टर भी बन के आया है तो पहले आप उससे सवाल ये करेंगे, मैं इसका भी चले बता देता हूँ कि एक्सपीरियंस्ड भी होना बहुत ज़रूरी नहीं है।
हम्म
ये तो एक मुवाज़ा जब लोग करते हैं तो मैं एक बात करता हूँ, कॉम्पिटेंसी मैटर करती है।
हम्म हम्म
मैं बहरहाल अगर ये नहीं बात होती तो लोग उनको भी जाके क्यों देते किस, फिर तो मेरे या किसी और के पास सिर्फ आना चाहिए ना
कि वो डॉक्टर ने कि वो डॉक्टर ने वो जड़ पकड़ ली मर्ज़ की।
मर्ज की, और वो कितना अच्छा बात कर सकता है और, और आगे जाकर सर्विसेज कैसी अच्छी दे सकता है और सक्सेसफुल तक जो है ना कोशिश करता है कि नहीं।
हम्म बिल्कुल।
तो ये कुछ जो चीज़ें होती हैं, लोग अनफॉर्चुनेटली डिसाइड करते हैं on the basis of payments, ये तो है, और इसको ये ये ख़त्म करना आसान काम नहीं है और ये नामुमकिनात में से ये नहीं हो सकता।
हम्म हम्म हम्म
ऑब्वियस है, मेरी आपकी भी साइकी होगी, हम बोलेंगे यार यहाँ सस्ता वाला माल मिल रहा है तो हम कंपेरेटिवली सेम ही लग रहा है, चाहे वो चाइना का है या नहीं है, आप बोलते हैं इसमें चले जाओ, तो वो वहाँ तक तो चलो ठीक है अपनी जगह पर, बट अगर वो ड्यू डिलीजेंस करके करते और चीज़ों को कर रहे होते, जहाँ पर ये बात होती है कि भाई एक्सपीरियंस, तो मैं उनकी तरफ से भी जवाब दे देता हूँ कि भाई कि अगर एक्सपीरियंस तो आपकी कॉम्पिटेंसी भी फिर मैटर करती है।
हाँ बिल्कुल। हम्म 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 ट्रू।
जैसे मैंने कहा कि कोई नया वकील आएगा, कोई नया डॉक्टर आएगा, तो उसको ये थोड़ी कहा जाएगा कि पहले आप जाकर आपने बताया मुझे छः सौ केसेस किए कि नहीं किए, तो फिर मैं आपसे इलाज कराऊंगा।
हम्म हम्म बिल्कुल ऐसा ही है।
नहीं, आप अच्छे डॉक्टर मुस्तनद होने चाहिए, आपकी कॉम्पिटेंसी अच्छी होनी चाहिए, फिर आहिस्ता आहिस्ता नाम बन जाता है।
जो कि एक आपको उनके साथ बैठ के जो क्लाइंट अपना केस डिस्कस करता है। ऑलरेडी सर जैसे जैसे एक मरीज़ आपने बताया, ऐसे क्लाइंट भी डरा हुआ होता है कि मेरी एक छोटी सी एक इन्वेस्टमेंट है, मैं चला जाऊँ अपने फैमिली का ख्याल रख सकूँ, आगे जाके अपनी फैमिली को बुला सकूँ, तो वो उसका जो डर होता है वो तभी वो जो कंसल्टेंट है, जो लॉयर है बेसिकली वही निकाल सकता है और उसी से उसको आइडिया होगा कि
हाँ बिल्कुल ऐसे। हाँ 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 वो होता है। इसीलिए इसीलिए कहा जाता है कि आप एक कंसल्टेंट के पास जाकर रुक ना जाए, होल्ड योर डिसीजन, और फिर दो चार और रिसर्च भी करें।
हम्म हम्म
इंटरनेट मौजूद है, आप किसी के पास विजिट भी करें, कोई पेड है या कोई अनपेड है। कुछ लोग ये बात जाते हैं यार आप लोग आप पेड कंसल्टेशन लेते हैं, भाई आपका फ़ायदा भी तो है ना उसके अंदर, क्योंकि वो तो एडजस्ट हो जाएंगे हमारे फीस में, तो आपको तो फ्री चाहिए थी ना।
हम्म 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 हम्म
लेकिन आप जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए आ रहे हैं, आपको कंसल्टेशन के लिए आना होता है अपने केस पर डिस्कशन करने के लिए।
हम्म
आपसे जनरल इन्फॉर्मेशन तो वो तो वेबसाइट पे, मेरी भी वेबसाइट पे मौजूद होगी, किसी की भी वेबसाइट पे मौजूद होगी।
हम्म
लेकिन जब आप फ्री में जाकर भी लोगों से बात करते हो, ये कल्चर भी हमने चेंज किया है।
क्योंकि वो उनके लिए है, सॉरी मैं आपकी बात कर रहा हूँ, वो उनके लिए है कि जो एलिजिबल हैं।
हाँ हाँ
आपका केस डिफरेंट कर सकता है, इसलिए आपके केस के बारे में अलग से टाइम देना होगा।
हाँ, हम एलिजिबिलिटी देखते हैं और उसके बाद फिर कंसल्टेशन की बात करते हैं, क्योंकि लोगों को, कुछ लोगों को अभी नहीं भी अगर तो आपके पॉडकास्ट के तवस्सुत से बता दूं कि पेड कंसल्टेशन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि उससे आपको ये भी पता चले कि ये लेजिट कंसल्टेंट है, ये अपना टाइम और दूसरों का टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
वो, वो एक कंसल्टेशन से आपके लाखों रुपए बचा सकता है, क्योंकि आप फ्री में जाकर बात करेंगे किसी से, जाके बात करेंगे तो पाँच छः छः लाख रुपए जो ज़ाया करेंगे फिर क्या होगा।
हम्म ये बहुत अच्छा पॉइंट बताया आपने। हम्म
इतना कॉमन है मेरे पास। मैं आज भी बैठा हुआ था कंसल्टेशन का आपके पॉडकास्ट से पहले, तो वो एक साहब जो है ना वो ऑस्ट्रेलिया से मुझसे मीटिंग की उन्होंने, और उसके बाद वो उन्होंने किसी को केस दे दिया due to whatever the reason, उन्होंने केस दे दिया।
hmm
आज वो मेरे साथ बैठे हुए थे पेड कंसल्टेशन के साथ, और वो he was willing कि भाई आपसे करूँगा कि उन्होंने जो बनाया है, पिटिशन बनाई है जो बनाई है, तो वो बहुत देखने से काबिल है।
हम्म
तो ऐसे मैं इस वक्त जो क्लेम कर रहा हूँ उसको प्रूव कर सकता हूँ अगर कोई आके बात करे और चैलेंज करे कि मैं यूएस की पिटिशन खुद बना रहा हूँ, being founder, director, senior immigration consultant, having good name in the market, मैं खुद लीड कर रहा हूँ, ये चैलेंज कोई नहीं कर रहा।
हम्म हम्म
मेरे बात से अगर मिल जाए अब आप उनको जो ना किक, तो वो शायद करें अगर करना है, ताकि अपनी यूएसपी बढ़ा सकें।
हम्म
कर नहीं सकते ना करेंगे।
हम्म
इसके लिए वही वाली बात है कि पैशनेट होना को बहुत ज़रूरी पड़ेगा, इश्क करना पड़ेगा। आप इश्क करें अपने बिजनेस से कि मुझे लीड करनी है, तो लीड करने के लिए आपको जो है ना वो बहुत ज़्यादा आपके स्ट्रॉन्ग विल भी होना चाहिए चीज़ें।
एक्सपीरियंस चाहिए। हम्म हम्म
हालांकि मुझे पता है कि मैं भी तो देखें नोट गिन सकता हूँ बैठकर,
हम्म हम्म बिल्कुल ऐसा ही है,
मैं रात के दो बजे भी बैठ के जो है पिटिशन बना रहा हूँ। अब आपको वसीम बदामी और ये बनना पड़ेगा ना, हमें लीगल सेंस साहब बनने पड़ेंगे कि पूरे पूरे रात तो लगा रहे, तो आपको फिर एक मुकाम तक पहुँचना पड़ता है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल।
तो ये सारी बातें हैं, इस वजह से हम आ, हमारी अपनी जो कोशिश है वो हम आ, कर रहे हैं इसके अंदर।
अच्छा सर, जर्मनी का एक नया अपॉर्चुनिटी कार्ड के नाम से एक प्रोग्राम जो है वो लॉन्च हुआ है, तो इसके बारे में बताइएगा कि पाकिस्तानियों के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं और कौन लोग एलिजिबल हैं बेसिकली, और इसके बेनिफिट्स क्या होंगे?
जी। अच्छा, प्रोग्राम तो अपने नाम के हिसाब से और उसके अपने जो हैसियत के हिसाब से न्यू है।
हम्म।
मीन्स कि पहले जी प्रोग्राम जॉब ऑफ़र के नाम से, जॉब सर्च के नाम से ही था।
अच्छा, ठीक है।
जॉब सर्च के नाम से ही पहले से मौजूद है और वो सिक्स मंथ का मिलता था।
हम्म। ठीक है।
अब उन्होंने नाम चेंज करके उसको अपॉर्चुनिटी कार्ड, चेंसन कार्ड इसको कह दिया अपनी ज़बान में।
ठीक है।
ये अपॉर्चुनिटी कार्ड है और ये अब छः महीने के बजाय एक साल का मिल रहा है।
ठीक है।
और ये जॉब सर्च है माइंड यू, क्योंकि हमारे यहाँ हर, हर किस्म की ऑडियंस होती है, वो देखती है उसमें सेमी स्किल्ड भी है, लो स्किल्ड वर्क, लो स्किल्ड प्रोग्राम नहीं है एक्चुअली।
हम्म। हम्म।
ये प्रोग्राम एटलीस्ट ये है कि आपके पास फोर्टीन ईयर्स ऑफ क्वालिफिकेशन होने चाहिए, लाइक बी कॉम हो गया हमारा, ठीक है।
हम्म।
ये क्वालिफिकेशन है सिक्स पॉइंट्स, अब पॉइंट सिस्टम पे लेके आए, पहले ऐसा नहीं था।
हम्म। ठीक है।
जॉब सर्च था, छः महीने का जॉब सर्च मिला है, सर्च करने का, ये वाज़े ऑडियंस समझे कि सर्च करना ये ऑफर नहीं है, या जॉब ऑफर लो आते नहीं या जर्मनी का work permit, this is not a work permit, please understand, ये ये वर्क परमिट नहीं है, ये जॉब सर्च का वीज़ा है।
आपको एक टाइम पीरियड दे रहे हैं। हाँ, जॉब ऑफर नहीं है। हाँ। ट्वेल्व मंथ्स का आपको एक अपॉर्चुनिटी टाइम पीरियड दे रहे हैं कि आप वहाँ जाके रह के जॉब अपनी सर्च कर सकते हैं।
जी जी, और अपने ही पल्ले पे है ये, अपने ही पैसों के ऊपर आपने जाके जॉब सर्च करनी है।
सही है। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है।
आपको उन्होंने एक फिगर दे दी है कि बारह हज़ार तीन सौ चौंतीस यूरो के करीब आपने ब्लॉक अकाउंट करना है।
हम्म।
जो जर्मनी को फॉलो करते हैं उनको सबको पता ही है, जो जर्मनी की स्टडी को फॉलो करते हैं सबको पता है कि जर्मनी अपनी स्टडी में भी ब्लॉक अकाउंट करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये ब्लॉक अकाउंट जितना भी अमाउंट बनता है पाकिस्तानी करेंसी में चालीस पैंतालीस लाख वट एवर इट इज़, तो वो अमाउंट आपने ब्लॉक करना है, रोकना है।
हम्म।
कहाँ पर रोकना है? जर्मनी में ही और उनके बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे ऑब्वियसली, उठाकर एक लीगल प्रोसीजर होगा बैंक के थ्रू, आप उठाकर वहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
ये अमाउंट गवर्नमेंट आपको देगी आपके खर्चे के लिए।
ठीक है।
लेकिन चूंकि बनाया बहुत अकल से बनाया गया प्रोग्राम है, बहुत जर्मनी ने बहुत पहले से सोचा होगा कि पाकिस्तानी हजरात या देसी हजरात जितने भी आते हैं वो बहुत होशियारियाँ करेंगे और करते हैं, तो इसलिए उन्होंने इसको, जैसे यूके ने भी बाद में चेंज किया अपना कि भाई आपको इतने इतने, वो लेता नहीं, लेकिन उसने कहा कि इतने इतने अमाउंट तक आपके होल्ड मनी दिखानी है अपने।
हम्म। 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 हम्म।
तो यहाँ पर भी जो जो वो कॉन्सेप्ट है जर्मनी जॉब्स उसका स्टडी का, वही कॉन्सेप्ट इसमें अपॉर्चुनिटी कार्ड के अंदर भी है। और उसके अंदर आपने ये जो अमाउंट मैंने आपको बताई है ये आपने होल्ड रखनी है और ये आपको मिलते रहेगी आप जब तक वहाँ पर हैं, जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि आपका खर्चा आपने खुद से भी तो लानी थी ना, तो अब आपको गारंटीड मिल रही है एक तरह से गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि गवर्नमेंट के पास रखवाया आपने, अब वो आपको मिल रही है, तो आप उसको जो है वो यूटिलाइज़ करेंगे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। और वो इसकी सिक्योरिटी भी है गवर्नमेंट के पास।
वो सिक्योरिटी है एक तरह, सिक्योरिटी सिक्योरिटी मनी आप जिसको कहते हैं, वो आपको आपकी वहाँ पर आपको मिलेगी श्योरिटी मनी, तो वो आपको मिलता रहेगा और आप जॉब ढूंढें।
बिल्कुल। हम्म। सही है।
पॉइंट सिस्टम बता दिया, डिग्रीज के ऊपर पॉइंट, छः पॉइंट्स करने टोटल, वो हंसते खेलते बहुत से लोगों के हो जाते हैं कि अगर आपके पास ये डिग्री है तो चार पॉइंट मिल गए, तो कितने रह गए पीछे?
हम्म। हम्म।
दो पॉइंट।
हम्म।
जिसकी एज जो है वो थर्टी फाइव से नीचे है तो उसको तो वैसे ही आपको जो दो पॉइंट मिले तो छः पॉइंट तो यहीं पर ही हो गए आपके।
हम्म। सही है।
फिर आपका जो है आपका लैंग्वेज अगर आपने किया हुआ है तो पॉइंट्स मिल सकते हैं अगर आपने अच्छा लैंग्वेज वो किया हुआ है।
हम्म हम्म।
फिर आपका जो है वो एक्सपीरियंस के ऊपर है, अगर आपके पास तीन साल से अबव का एक्सपीरियंस है दो पॉइंट्स है तो आप छः पॉइंट्स तो हंसते खेलते बना लेते हैं इसके अंदर।
हम्म। हम्म। ठीक है।
और अगर स्पाउस भी है या चीज़ें हैं तो उस पर भी आपको पॉइंट मिल जाते हैं। तो पॉइंट्स के हिसाब से मैं समझता हूँ कि आधे से ज़्यादा आबादी तो कामयाब हो सकती है, मतलब क्वालिफाई कर सकती है।
हम्म हम्म।
अब रह जाती है बात कि जो लोग फंस जाते हैं, और वो फंस जाते हैं दो चीज़ों के ऊपर।
हम्म।
एक कि आपका जो ब्लॉक अकाउंट है वो कैसे किया जाए, लोगों के पास पैसों की थोड़ी सी शॉर्टेज होती है तो वो लोग नहीं कर पाते हैं।
हम्म।
दूसरा ये है कि अगर अगर उनको जॉब का ये वीज़ा मिल भी गया तो वहाँ जाके जॉब कैसे ढूंढेंगे,
हम्म। ये भी एक सवाल है।
और लैंग्वेज प्रॉब्लम, तो ये एक होता है।
बिल्कुल।
लेकिन ये प्रोग्राम बहुत अच्छा है उन लोगों के लिए कि जो इंजीनियर्स हैं या आईटी की फील्ड से मुंसलिक हैं उनके लिए, क्योंकि जर्मनी वैसे भी टेक्नोलॉजी वाइज बहुत अच्छी उसके अंदर पोजीशन के अंदर है और इकोनॉमिक वाइज भी बहुत बेहतर यूरोपियन कंट्री है, तो लोगों के लिए गेटवे साबित हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक तो ये है कि अगर किसी के पास ये ब्लॉक अकाउंट का मसला नहीं है तो उसको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। और तीसरा एक और मसला भी ये आता है कि पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर और कराची में ख़ास तौर पर जो अपॉइंटमेंट्स हैं एम्बेसीज में वो इतनी आसानी से मिलती नहीं है।
ठीक है। हम्म।
फिर यहाँ पर थर्ड पार्टी एजेंट्स का रोल शुरू हो जाता है और
सिक्स मंथ्स का हाँ सिक्स मंथ्स का आगे का अपार्टमेंट्स जैसे यूएस का सिक्स मंथ्स का वन ईयर का आगे का होता है।
जी वो सिक्स मंथ का मिलेगा, कोई सात महीने का मिलेगा, किसी हो सकता है इससे ज़्यादा मिल जाए, कोई इसको कम करा लेगा वो पैसे देने के ऊपर जिस तरह चीज़ें चल रही होती हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये होता है, वो हमारी ऐसा जिम्मेदारी नहीं है। लोग ये समझते हैं कंसल्टेंट है तो वो सकते हैं वन रूफ सारी सर्विसेज होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब ये जुगाड़ तो हो सकती है, ये एक्सपर्टीज़ तो नहीं है,
सही कह रहे हैं।
तो मेरा काम नहीं है एक्चुअली वो कि मैं किसी को जो है वो अपॉइंटमेंट दिलाऊँ।
हम्म।
लेकिन हम कहते हैं मैं थर्ड पार्टी आप ट्रैवल एजेंट से भी कर सकते हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
मेरा काम जो है वो एप्लीकेशन को बेस्ट ऑफ द बेस्ट बनाने का काम है, केस डेवलप है।
हम्म। केस डेवलप करना है आपका।
क्योंकि देखा आपने केस बहुत से लोग कर रहे हैं ना, अब हज़ारों में से आपको क्यों मिल जाए, ये सवाल होता है।
हम्म। हम्म।
किसी भी जगह सिलेक्शन के अंदर आप जॉब पे भी जाएंगे, पांच अगर जॉब्स निकली हुई हैं, पांचों आईटी की हैं, पांचों एक ही कैडर की या आगे पीछे हैं, तो वो जो एलिजिबिलिटी तो समझ में आ गई कि आईटी वाले आएंगे, डॉक्टर तो नहीं उठ के आएगा उसमें, तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तय हो गया।
हम्म। हम्म।
अब पांच में से क्या सिर्फ पांच लोग आएंगे आपके रेज्यूमे लेके? वो तो हज़ार लोग आ सकते हैं, सौ आ सकते हैं, पचास आ सकते हैं, कोई तो मोर देन फाइव कहेंगे, मोर देन फाइव आएंगे तो उन मोर देन फाइव को जॉब देना चाहिए उनको फिर नहीं, पांच को ही देंगे वो, लेकिन बेस्ट ऑफ द बेस्ट को देंगे।
बिल्कुल ऐसा ही है। कोई से नंबर्स नहीं है। हम्म हम्म। सही कह रहे हैं। हम्म। उसमें से वो सिलेक्शन करेंगे ना।
सिलेक्शन, अब सिलेक्शन का क्राइटेरिया ये होगा एम्प्लॉयर का या किसी सेलेक्टर का कि वो ये देखेगा कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट किस बुनियाद पे होगा।
हम्म।
वो इस बुनियाद पे ज़्यादा होता है कि मुझे क्या फ़ायदा है, बीइंग एन एम्प्लॉयर मुझे क्या फ़ायदा है कि मैं इसको लूँ।
हम्म। हाँ। बिल्कुल सही कह रहे हैं।
सिंपल सिलेक्शन क्राइटेरिया।
हम्म।
एक तो वो क्राइटेरिया होगा भाई स्मार्ट होना चाहिए, यूँ होना चाहिए, एजुकेशन होनी चाहिए, वो तो हो गया, वो सारे के सारे आ रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
अब इनमें से मैं कैसे सेलेक्ट करूँगा?
तो उसके लिए आपको क्राइटेरिया फिर होता है कि एट द एंड जब आप फाइनल डिसीजन करते हैं, आप कहते हैं उन लोगों को लूँगा जो मेरी कंट्री, मेरी कंपनी के लिए बेनिफिट दे होगा, बेनिफिशियल होगा, आप उसको रखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसी तरीके से जब बहुत सारे लोग अप्लाई कर रहे होंगे तो best of the best choose होगा ऑन द बेसिस ऑफ कि आप what you are bringing on the table actually.
hmm. जो एम्प्लॉयर है उसको क्या बेनिफिट मिल रहा है, कंट्री को क्या बेनिफिट है।
उसको क्या, उन, उनको कंट्री को क्या फ़ायदा हो रहा है कि आपको बुला रहे हैं, उनका नेशनल इंटरेस्ट क्या है।
बिल्कुल।
हर देखिए यूएस तो नाम लिख कर बता दिया ना, national interest programme N I W.
बिल्कुल। हम्म।
Basically जो जब आप सिलेक्शन पे जाते हैं पॉइंट सिस्टम के अलावा, पॉइंट सिस्टम के अलावा, पॉइंट सिस्टम में नेशनल इंटरेस्ट वगैरह वो ऑलरेडी उसी क्राइटेरिया के अंदर ही होता है, लेकिन उसका कोई ताल्लुक नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो विदाउट पॉइंट सिस्टम मोस्टली होते हैं वो आखिरी डिसीजन जब आता है करने का, वो होता है नेशनल इंटरेस्ट वेवर के ऊपर होता है।
हम्म। हम्म।
मतलब नेशनल इंटरेस्ट होगा तो उसको आपको सिलेक्शन पे आएगा। सेम इज़ द केस यहाँ पर दोनों चीज़ें हैं ये, क्योंकि जॉब सर्च है, इमिग्रेशन वीज़ा डायरेक्टली नहीं है।
हम्म।
जॉब सर्च के अंदर आपका पॉइंट्स तो आ गए, तो पॉइंट्स तो मीट करना वो एलिजिबिलिटी है।
हम्म। हम्म।
एलिजिबिलिटी तो बहुत सारे हो रहे हैं, मैं कह रहा हूँ जब आसान एलिजिबिलिटी होगी तो बहुत सारे होंगे ना, बहुत सारे जब होंगे तो उसमें फिर बेस्ट ऑफ द बेस्ट बनेगा कैसे।
बिल्कुल, तो बहुत सारे हैं।
अब यहाँ पर आपको या तो आप खुद करें इतने, अगर आप हैं कैपेबल तो आप खुद अपने बनाएं, अदरवाइज किसी कंसर्न को जब लेंगे सहारा तो वो आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट बनाने में मदद करेगा कि नेशनल इंपॉर्टेंस आपकी जो है ना वो उजागर करेगा कि आपको लेने से जर्मनी को, और आप जब जाएंगे तो जॉब कैसे हासिल करेंगे, अकोमोडेट कैसे करेंगे, आपकी एडाप्टेबिलिटी क्या है, आपको आपके जो है ना वो किस तरीके से उनको जो है ना वो फ़ायदेमंद आप हो सकेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये सारी चीज़ें जब बनाकर अच्छे तरीके से प्रेजेंट करना, जैसे वकील होता है कोई जज के सामने पे वो करता है, तो जब आप करेंगे तो आसान हो जाती है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म।
अगेन वही बात आ जाती है कि रोल ऑफ अ कंसल्टेंट के अंदर यही चीज़ शामिल है कि हमारा काम है ईज़ ऑफ प्रोसेस करना, पहला काम ईज़ ऑफ प्रोसेस आप करेंगे।
हम्म।
दूसरा काम हमारा यह है कि the best of the best बनाना है as per the given criteria.
हम्म।
तो यही हम सारी चीज़ें जो हैं वो कर रहे होते हैं और उसके अंदर बहुत सारे हज़रात इसमें काम करें, बहुत अच्छा अच्छा भी जो है उसके अंदर काम हो रहा है और कर रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
और उसके अंदर फिर आपको आपकी चॉइस होती है कि आप किस कंसर्न के लेते हैं। बट मेरा अपना चूँकि आर्गूमेंट ये भी होता है कि ना ये ज़रूरी नहीं है कि आप किसी कंसल्टेंट को लें, आप खुद कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं।
अच्छा। अच्छा। ये बहुत अच्छी सर आपने बात की है, एज अ बीइंग अ कंसल्टेंट आप कह रहे हैं कि हर, हर चीज़ में कंसल्टेंट की ज़रूरत नहीं होती है।
नहीं मैं हर जगह बता नहीं नहीं ज़रूरी नहीं। देखिए अगर कर सकते तो आप क्यों करेंगे?
हम्म, बिल्कुल।
और जो भी लोग हज़रात देंगे अगर वो नीचे कमेंट लिख सकें, जो मेरे क्लाइंट आते हैं और वो ये कहते हैं कि आज भी आज भी मैंने इनको कहा कि आप पहले आप ये क्वालिफिकेशन असेसमेंट खुद करा के आए, मुझे नहीं दें।
हम्म। हम्म।
अगर आ जाता है स्टूडेंट जहाँ पर आपको कोई एम्बिग्यूटी है, चीज़ें, ये मेरा रोज़ाना का काम है कि आप ये कर लें, खुद से कर लें।
हम्म।
कनाडा के कितने लोग आते हैं, मैं कह देता हूँ कि भाई अब ये हालात ऐसे हैं, आप पूल में चले जाएँ, कंसल्टेंट ने क्या करना है पूल में बिठा कर आपको सेलेक्ट तो नहीं करा सकता, सिवाय इसके कि आपको एनओसी अच्छी चूज़ करवा देगा बस, इससे ज़्यादा।
हम्म। हम्म।
और वो आप खुद भी चाहें तो कर सकते हैं, दरअसल मैंने वेज आप उसको करें, आप पूल में चले जाएँ, जब आप सेलेक्ट हो जाएँ, आईटी मिल जाए, फिर आप किसी कंसर्न को ले लें ताकि आपका डॉक्यूमेंटेशन थोड़ा अच्छा चले जाए, उसमें अगर कोई कमी बेशी ना हो। तो ये मैं ये भी मैं करता रहता हूँ।
सही।
मोस्ट ऑफ द केसेस।
सही। अच्छा सर, एक प्रोग्राम है यूएसए का E B two N I W और E B one A visas, तो इसके बारे में सर बताइएगा।
जी
और सेम वही मेरा सर सवाल होगा कि कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं।
जी
यूएस का आपको पता है कि आ, हर किसी का ड्रीम है, अमेरिकन ड्रीम हर किसी का होता है, और उसमें सर कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं और क्या वही आ, कौन लोग एलिजिबल हैं और इसके क्या बेनिफिट्स हैं?
जी हाँ, ड्रीम कंट्री होता है जी। दोनों स्किल बेस्ड प्रोग्राम हैं और हाईली स्किल बेस्ड प्रोग्राम है। अलबत्ता E B two N I W के अंदर आप बिजनेसमैन भी अप्लाई कर सकते हैं, फिजिशियंस भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना।
ठीक है, ठीक है।
तो ये कुछ क्राइटेरिया है। अब क्राइटेरिया मैं काफ़ी जगह बता भी चुका हूँ कि बहुत आसान है, अब तो बहुत से लोगों को पता भी है, लेकिन आपने जो पूछा है तो मैं आपको आपके को, को क्लियर करने के लिए और उसको समझने के लिए कि E B two N I W से हम जब स्टार्ट करते हैं तो ये नेशनल इंटरेस्ट वेवर प्रोग्राम है, ठीक है।
हम्म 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 ठीक है।
एम्प्लॉयमेंट बेस्ड प्रेफरेंस टू ये कहलाती है यूएस के अंदर, पिटिशन बेस्ड है, आई वन फोर्टी इसकी पिटिशन होती है, वो हम सबमिट करते हैं, उसकी fees one thousand and fifteen U S dollars हैं।
हम्म ठीक है।
ये uh, कुछ अर्से पहले जो है ये तकरीबन सात सौ डॉलर थी, तो बहुत उस वक्त भी बहुत से लोगों ने अप्लाई किया, जंप कर गए, और बाज़ उस उस वक्त तक बहुत से लोगों को पता भी नहीं था, इवन यू एस ए इसको खुद भी नहीं पता था कि ये कई जगह पर कि इसको कैसे हैंडल करना।
हम्म हम्म
एनीवेज वो एक डिफरेंट स्टोरी है।
अच्छा। हम्म
बट द थिंग इज़ के ये जो प्रोग्राम है नेशनल इंटरेस्ट वेवर, ये स्किल्ड हाईली स्किल्ड लोगों के लिए वर्क करता है।
ठीक है।
यहाँ पर एक सवाल बहुत आता है, जब लोग रीड करते हैं, पढ़ते हैं, तो वो समझते हैं कि सिर्फ ये प्रोग्राम उन लोगों के लिए हैं जो रिसर्च बेस्ड हैं या जिनकी पब्लिकेशन है, जिनको अवार्ड रिवॉर्ड सितारा इम्तियाज़ मिला हुआ।
हम्म
नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर ऐसा होता तो लोगों के पास अप्रूवल्स नहीं होते।
हम्म
ये बात अपनी जगह पर हकीकत है, कोई माने या ना माने, एन आई डब्ल्यू के अप्रूवल्स होते हैं और हैं।
ठीक है। हम्म
वीज़ा में देरी ज़रूर है, वीज़ा के अंदर देरी है।
अच्छा।
एक आध कोई अगर मुश्किल से कोई पाकिस्तान में और जो कि बाहर अप्रूव है उसको भी यहाँ पर पाकिस्तान में ला के दिखा देते हैं लोग <coughs> पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि इस प्रोग्राम को दो ढाई साल ही हुए हैं अभी, और ये मैं बहुत जगह पर बता चुका हूँ, तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि प्रोसेसिंग टाइम अभी लंबा है।
हम्म ठीक है। ठीक है। हम्म
एन वी सी का जो टाइम कहलाता है, नेशनल वीज़ा सेंटर, तकरीबन ऑलमोस्ट जो हम लोगों को कोट करते हैं दो ढाई साल मिनिमम लगे, इससे ऊपर भी जा सकते हैं।
कितना है सर वो अंदाज़ा? अच्छा, ठीक है।
देखिए इंडिया का प्रोसेसिंग टाइम जो है इस वक्त चलेगा दस साल एंड अबव, एंड चाइना का हम कर रहे हैं स्टेटस में तो हमें फ़ायदा है अभी, और कई जगह पर हमें मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में जैसे हम हैं पाकिस्तानी, ख़ास तौर पर जैसे कतर है, दुबई है, फिर आपका सऊदीया है, बहरीन है, और जगहों पर कंट्री में काम करें लोग, ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तानी हैं, यू उसके अंदर कनाडा में, इवन यूएस के अंदर लोग बैठे हुए हैं और मुझे केस देते हैं यूएस में, ऑन द बेसिस ऑफ कोई स्टूडेंट में बैठा हुआ है, कोई डिफरेंट वर्क परमिट के ऊपर बैठा हुआ है और उसको ग्रीन कार्ड चाहिए, बिकॉज ये प्रोग्राम जो है वो लीड करता है टूवर्ड्स ग्रीन कार्ड डायरेक्टली, डायरेक्ट।
अच्छा। ठीक है। हम्म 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 ठीक है।
इसकी पॉपुलैरिटी की वजह भी यही है, ग्रीन कार्ड मिला लोगों ने क्या कहना, और फिर स्किल।
ठीक है।
तो एक तो ये मैंने आपको अर्ज़ कर दिया कि नहीं ये सिर्फ नहीं है ऐसे लोगों के लिए जिनके पास तमगात हैं या सर्च है रिसर्च है, नहीं है, <coughs> एवरी वन है।
हम्म it's for everyone.
The main criteria है कि मिनिमम आपके पास यूएस इक्विवेलेंट बैचलर्स डिग्री होना चाहिए और उसके साथ पाँच साल का प्रोग्रेसिव वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए।
ठीक है।
आप अपने प्रोग्रेशन, हाँ कोई भी फील्ड होगी, बाद में हम तज़किरा करेंगे कौन सी प्रायोरिटीज़ अपनी जगह पर होती हैं, लेकिन सबको कर सकते हैं इसके अंदर।
एनी फील्ड। ठीक है। हम्म। हम्म हम्म। ठीक है।
तो एक अपना जो है ये हो गया पहला क्राइटेरिया कि मिनिमम की हमने बात शुरू से बात की, minimum four years bachelors degree कहलाती है हमारी अगर हो यूएस के इक्विवेलेंट, और साथ में आपका five years progressive work experience हो, प्रोग्रेशन नज़र आनी चाहिए, आपने नीचे से चलें और ऊपर आए, तो ये फाइव ईयर्स।
ठीक है।
<coughs>
That's include business as well.
हाँ कुछ भी हो सकता है, बिजनेस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
ठीक है।
और एक जो मेन क्राइटेरिया है जिसके ऊपर ये ये बिल्टअप हुआ है प्रोग्राम, वो है Advanced degree.
हम्म। ठीक है।
अगर आपके पास Advanced degree है, advance degree means US का मास्टर्स डिग्री इक्विवेलेंट, ये नहीं कि यूएस से आपने मास्टर्स डिग्री किया हो, आपके पास मास्टर्स डिग्री इक्विवेलेंट, जैसे हमारा एम ई है, मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग है, एम फिल है, ये इक्विवेलेंट है।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसी सूरत हाल के अंदर ये प्रोग्राम आपसे ये तकाजा भी नहीं करेगा कि आपके पास इतने इतने साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है।
सही है।
और उसके ऊपर के <coughs> और उसके ऊपर अगर पीएचडी है, एम फिल है तो और अच्छी बात है, तो आपने ये फुलफिल कर दिया।
You are already in a circle. हम्म।
ये ये तीनों में से दोनों में से कोई भी चीज़ ना हो तब भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं ई बी टू के लिए,
अच्छा, वो कैसे?
अगर आप प्रूव करें कि आप एक्सेप्शनल एबिलिटी के हामिल हैं। जैसे कि बहुत सारे लोग, मेरे पास अभी केस अप्रूव हुआ था एक्सेप्शनल एबिलिटी का, <coughs> वो था आईटी बेस्ड,
हम्म। ठीक है।
बीकॉम उन्होंने किया हुआ और उन्होंने अपना आईटी में बहुत अच्छा काम किया, डिफरेंट ट्रेनिंग से, सर्टिफिकेट से उन्होंने अपने आप को पॉलिश किया और मुख्तलिफ यूएस से, इधर से उधर से, बड़ी बड़ी जगहों से उन्होंने अप्रिसिएशन ली, Recommendations ली एंड अप्लाई किया कि मेरी एक्सेप्शनल एबिलिटी है, तो ये अलग से काम करता है एबिलिटी का।
हम्म। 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 ठीक है।
तो हर लिहाज से वो आपको एकोमोडेट करने की पोजीशन आप प्रूव करने वाले होने चाहिए, तब वो आपको नेशनल इंटरेस्ट वेवर मतलब जॉब ऑफर वेव कर देंगे।
हम्म। सही कह रहे हो।
अदरवाइज ई बी टू कैटेगरी के अंदर जॉब अपने लिए हासिल करेंगे ऑफर, और फिर पर्म सर्टिफिकेशन करेंगे, लेबर सर्टिफिकेशन आप हासिल करेंगे एंड then apply करेंगे, और उसी एम्प्लॉयर के साथ मुंसलिक होना आपको लाजमी पड़ेगा।
ठीक है। हम्म। सही।
इस प्रोग्राम के आने से आपको ये प्रूफ सिर्फ करना पड़ रहा है कि मुझे जॉब ऑफर वेव करो, मेरे पास ये ये क्राइटेरिया जो आपने मेंशन किया नेशनल इंटरेस्ट के अंदर, यूएस के नेशनल इंटरेस्ट में आप स्टैब्लिश कर देते हैं।
सही। हम्म।
<clears throat> अब चूँकि ये पिटिशन बेस्ड है, आर्गूमेंट बेस्ड है, क्राइटेरिया डिफाइन है, तो इसमें पिटिशन लिखना बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा पिटिशनर होना चाहिए लिखने वाला, या तो आप खुद हो, अगेन मैंने कहा अगर आपने किसी से ले रहे हैं तो <coughs> जी वो वो अगर आप किसी को ले भी रहे हैं, यहाँ पर बात आती है कि अगर आप किसी को ले रहे हैं तो वो तुक्काफिकेशन नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल। क्योंकि वो आपका केस रिप्रेजेंट करेगा हायर अथॉरिटीज़ को। हम्म। हम्म।
फिर
हम्म।
चैट जीपीटी से बनाया और अप्लाई कर दिया, अब तुक्का है, हो जाएगा तो हो जाएगा, नहीं होगा तो नहीं होगा।
एग्जैक्टली। हम्म। हम्म।
अब आपने उसमें कोई अकलमंदी नहीं दिखा रहे हैं, आप उसको पढ़ नहीं रहे, आप उसके अंदर जो लवाजमात डालने चाहिए, लेने चाहिए, वो आप नहीं रख रहे हैं उसके अंदर।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसकी वजह से भी लोग तुक्के में तो अप्रूवल हो जाते हैं और फिर कहते हैं हाँ अप्रूवल हो गया, तो वो तो कोई बड़ी बात नहीं।
हम्म।
क्यों? क्योंकि STEM category, science, technology, engineering, mathematics, STEM के जो लोग हैं, ऑक्यूपेशंस वाले हैं, वो वैसे भी एटी नाइन्टी परसेंट यूएस की अपने स्टैटिस्टिक्स में आते हैं कि वो अप्रूव्ड हो जाते हैं, उनको ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
नॉन स्टेम वाले जो है वो उनकी तादाद thirty five to forty five percent रहती है।
वो वो लटक जाते हैं बेचारे।
वो रहते हैं। उसके बावजूद हमने भी प्रूफ करके दिखाया fashion designer bank manager non STEM इसलिए उसमें मेहनत लगती है।
हम्म। हम्म।
उसमें बहुत आपको कान आँख नाक खोल के जो है वो काम करना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये जो चीज़ है ना कि ना आप एआई का यूज़ कर सकते हैं। अक्सर लोग सवाल भी कर जाते हैं, उनके लिए भी मैं गोश गुजार कर दूँ कि एआई का यूज़ करना, हमने एक पॉडकास्ट में भी बात की थी कि एआई का यूज़ करना, इस टेक्नोलॉजी हमारे लिए बनी है ना, इंसानों के लिए बनी है, फरिश्तों के लिए तो नहीं बनी है, उन्हीं के लिए बनी है जो रिसर्च पे काम करें, चीज़ें कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ एकेडमिक राइटिंग होती है तो आपको प्लेजरिज्म का ख्याल रखना पड़ता है, ठीक है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अगर एकेडमिक राइटिंग नहीं है, ये पिटिशन है, आर्गूमेंट है, इसमें रिपीटेटिव आर्गूमेंट्स भी आपने कभी लिखने पड़ते हैं। जैसे आए एक वकील खड़ा होकर दलाइल देता है, वो बहुत छोटी भी नहीं होना चाहिए और बहुत ही ज़्यादा तवील भी नहीं होना चाहिए, बोरिंग हो जाए कि सौ डेढ़ सौ पेजेस से ऊपर चल जाए, अनटिल कि उसका काम इतना ज़्यादा है,
हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। उसकी रिक्वायरमेंट है बेसिकली।
पचास साठ सत्तर पेजेस के अंदर है। अक्सर हम बेशतर में कह भी देता हूँ कि फिफ्टी फिफ्टी पेजेस सॉल्व होके इसके अंदर अंदर जितने भी है, लेकिन ऐसा नहीं हो कि जो हमने देखा है, हम रिफ्यूज़ल देख रहे हैं तीस चालीस से ज़्यादा अभी हमारे पास रिफ्यूज़ल है पूरे बहुत से लोगों के जो सो कॉल्ड कंसर्न हैं उनके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब हमने उनका जो मुताला किया और उनमें देखी हमने पिटिशन, तो हमें लक पता गया कि ये जो पंद्रह पेजेस बाईस पेजेस पच्चीस पेजेस पे बना रहे हैं, अब मेरे बात करने से पहले एक हौसला तो ये हो गया कि अब ये कोशिश करते हैं कि हम भी चालीस पचास पेजेस के बनाएं।
हम्म।
लेकिन देखिए अकल और नकल में बहुत बड़ा फ़र्क होता है ना। आप, आपको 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 नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है, आपको फिर भी आपको आर्गुमेंटेटिव तो बनना पड़ेगा, फिर भी आपको जो है अगर आप कर रहे हैं तो ये हमने तो पहले तो ये रियलाइज़ किया कि इसके अंदर उन्होंने बहुत सारी चीज़ें नहीं रखी हैं जो कि प्रूव करती हैं नेशनल इंटरेस्ट को।
बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसा ही है सर। हम्म। हम्म। हम्म।
आपका गोल ही नेशनल इंटरेस्ट है, प्रपोज इंडेवर कई जगह पर लिखा हुआ ही नहीं है। अब प्रपोज इंडेवर क्या होता है इस पिटिशन के अंदर कि आप कुछ प्रपोज कर रहे हैं कि मैं ये प्रोजेक्ट ये काम करूंगा जो कि ग्रेटर बेनिफिट टू यूएस होगा।
हम्म। हम्म। क्योंकि वो प्रोग्राम का नाम ही प्रोग्राम का नाम इंटरेस्ट रिलेटेड है।
हाँ, वो प्रोग्राम है, उनको ये देखना है। आपने फाउंडेशन बनाई नहीं, इमारत खड़ी करना शुरू कर दी।
बिल्कुल।
आपको सबसे पहले प्रपोज इंडेवर को वाइडली और थॉरली कम्प्रहेंसिवली बनाना है, फिर उसको कंपेलिंग बनाना है, फिर आप जाकर अपना पिटिशन का राइटअप के थ्री प्रॉन्ग्स आपने लिखना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसका सब्सटेंशियल मेरिट और नेशनल इंपॉर्टेंस प्रूव करेंगे, alignment with the national interest prove करेंगे, एंड then आप बताएंगे कि मैं जो हूँ why I am well position to advance this propose endeavour, ये सेकंड प्रॉन्ग है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आखिर में आप जो है इसको सम अप करेंगे कि भाई ये जो on the balance of probability मेरे जो जो फैक्टर्स हैं, बैलेंसिंग फैक्टर्स, वो ये कहते हैं कि मुझे जॉब ऑफर वेव मिलनी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ख़त्म करेंगे, आगे कर देंगे। ये पिटिशन चूँकि मैं रोज़ाना की बुनियाद पर खुद बनाता हूँ, मैं अब आंखें बंद करके भी लिख सकता हूँ, तो मुझे ये पता है कि यार कैसे कंपेलिंग बनानी है, बहुत अच्छा कैसे अपना अपना आप एफर्ट ज़रूर करें, चाहे आप टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, चाहे कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन उसका बेदरीक यूज़ करना और उसको बिल्कुल ही ऐसी हवा में उड़ाकर अपने कर देना, वो फिर मुनासिब नहीं होता।
स्टार्ट और एंडिंग तो करनी है। हम्म। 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 बिल्कुल, क्योंकि वो देखने वाले भी उस चीज़ को जज कर लेंगे कि ये चैट जीपीटी से है या
तो ये सारी चीज़ें इसको देखनी थी। हाँ, ऐसे होता है। और कई जगह बहुत ज़्यादा लोग सेंसिटिव हो जाते हैं, कई जगह ये भी कर लेते हैं कि नहीं यार वो एकेडमिक, मैं फिर उनको समझाता हूँ कि आपको एकेडमिक राइटअप की तरह नहीं पढ़ना होता इसको।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो एकेडमिक राइटअप की एकेडमिक राइटअप की तरह अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि पिटिशन है, आर्गुमेंटेटिव बेस है, आर्गूमेंट्स आपके जब भी होता है एक आर्गूमेंट देके निकल नहीं जाता जज के सामने, ठीक है ना।
हम्म। बिल्कुल।
तो आपको रिपीट भी कहीं करने पड़ते हैं, उसकी उसकी इंपॉर्टेंस भी आपको बार बार बताना पड़ती है कि यार नेशनल इंपॉर्टेंस है तो क्यों है, क्या है, किस तरीके से।
बिल्कुल। उसके ऑल्टरनेट आपके पास होने चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है।
तो ये सारी चीज़ें जो हम समझाते हैं। और अच्छी बात यह है कि चूँकि हम डेली बहुत हाईली स्किल के साथ कर रहे हैं स्किल, तो लोग समझते हैं, एजुकेट भी होते हैं इसके अंदर।
हम्म। हम्म।
और इसी वजह से जो है, और एक मुझे चूँकि एडवांटेज ये है कि मैं हर केस में नहीं काम कर रहा, मेरा मकसद पैसे बनाने वाला काम नहीं है, पैसा अपनी जगह पर होता है, बट ये होता है कि आप हर केस नहीं लेना, आप हर किसी को ओके भी नहीं देते, जो नज़र आ सकता है, जिसमें एफर्ट हो सकती है आप करें, उसमें आपका रिजल्ट बहरहाल अच्छा होगा, तनासुब आपको अच्छा निकलेगा भाई सिक्सटी सेवेंटी एट्टी परसेंट।
ठीक है। हम्म। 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 हम्म।
आप देख लें इतने ही परसेंटेज के ऊपर आप अच्छे गर्दाने जाते हैं, कोई हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड नहीं कर सकता।
हम्म।
ये ये बिल्कुल खाम ख्याली वाली बात है, कोई ऐसा कोई ऐसा फार्मूला नहीं है, कोई ऐसा नहीं है जो हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड करते हैं।
बिल्कुल है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा सर, पाकिस्तान में करंटली अभी आपको क्या लगता है कि पिछले जो तीन चार साल में पाकिस्तान की कंडीशन एक रही है और उसके बाद एक बड़ा तबका पाकिस्तान से माइग्रेट करके जाना चाह रहा है बाहर, कौन सी कंट्री लोगों ने सबसे ज़्यादा जो है वो पिक की है? कौन सी डिज़ायर्ड मोस्ट डिज़ायर्ड कंट्री लोगों की पाकिस्तानियों की कौन सी रही है?
जी देखिए, सबसे ज़्यादा तो जो माइग्रेशन अगर आप कहते हैं, सिर्फ माइग्रेशन की बात करें, परमानेंट हो या वो, उसके ऊपर हम बात नहीं करें।
हम्म। हम्म।
माइग्रेट करना मीन्स कोई स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर निकल जाता है या कोई रेजिडेंस परमिट के ऊपर ले जाता है, वो सबसे ज़्यादा जो है वो मिडल ईस्ट है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
ऑल्दो कि मिडल ईस्ट का ऐसा तो काम नहीं करता, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा माइग्रेशन को आसान है, जल्दी निकल जाता है बंदा।
हम्म। आसान है, बिल्कुल।
एक कंपनी फॉर्मेशन की, वीज़ा लिया, चले गया, चले गए, अब उसके ऊपर जॉब के ऊपर वीज़ा के मतलब नॉर्मल वीज़ा के ऊपर आपने जॉब हासिल कर ली या जॉब के लिए अप्लाई शुरू कर दिया, तो मिडल ईस्ट में सबसे ज़्यादा हुई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद जो कंट्रीज़ हैं वो यूरोपियन साइड या और कनाडा हो गया। अप्लाई अगर हम बात करेंगे पिछले एक साल दो साल के अंदर तो यूएस में सबसे ज़्यादा अप्लाई हुआ है अभी।
अच्छा, और उसका कुछ आप बता सकते हैं सक्सेस रेट कितना है?
देखिए अभी अभी तक हर किसी के पास तो अलग है बात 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 यहाँ पर जो आ जाती है जो सबके लिए कंफ्यूजिंग है, बाज़ औक़ात बहुत से लोगों के लिए कंफ्यूजिंग ये बात अपनी छेड़ी कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है कि वीज़ा नहीं है अभी तक पाकिस्तान में।
हम्म। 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 हम्म।
पिटिशन अप्रूवल तो बहुत से लोग दिखा रहे हैं, आप भी दिखा रहे हैं सर, तो मैंने कहा दिखा रहे हैं तो जो है तो दिखा रहे हैं, नहीं होते तो नहीं दिखाते।
हम्म। हम्म। हम्म।
पिटिशन तो अप्रूव हो रही है, लेकिन उसको फिर समझा कर ये बता देते हैं कि देखिए प्रोसेसिंग टाइम मेरे हाथ में नहीं है, मेरी तो वैसे भी लास्ट इंस्टॉलमेंट बची हुई होती है, तो बेचारा हम तो ये कहते हैं, हम तो कहते हैं कल आ जाए वो भी क्लियर हो जाएगी, तो हमने तो उसको सब्जेक्ट टू रखा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर वो वीज़ा आएगा तो दिखाएंगे, लेकिन वीज़ा दिखाने प्रोग्राम की हकीकत है, वीज़ा का टाइम ऐसा है और टाइमलाइन पाकिस्तान में इतना है, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा।
हम्म। हम्म।
यही प्रोग्राम चार पाँच साल के बाद फिर कोई सवाल करेगा और कहेगा बिल्कुल भी वीज़ा नहीं, तो फिर बात समझ में आती है, प्रोवाइडेड कि वो टाइमलाइन बढ़ ना गई हो जो अभी तक जो मेंशन हो रही है, नज़र आ रही है।
हम्म। जो उसकी ड्यूरेशन जो है पूरी।
और फिर इसका एक साल का कोटा भी होता है वीज़ा के लिए, तो उस लिहाज जी जी हर कंट्री के लिए अलग अलग है, तो इसलिए हमारा जो है रेशो इस वजह से वीज़ा अप्लाई करने की अगर आप बात कर रहे हैं, अप्रूवल्स लेने की बात कर रहे हैं, अप्लाई करने की बात कर रहे हैं, वो है आपका यूएसए।
ठीक है। जो वो पाकिस्तान के लिए बेसिकली सेपरेट करते हैं हर कंट्री के लिए। हम्म। हम्म, जो सबसे ज़्यादा number of people number of people apply.
पिछले पिछले साल डेढ़ साल की अगर मैं बात करूँ इसे देखें कनाडा हो गया टफ, एक्सप्रेस एंट्री, पीएनपी, इसके अंदर पॉइंट्स कट ऑफ हाई चले गए।
हम्म। हम्म।
डेढ़ दो साल से नॉर्मली किसी की आसानी के साथ सिलेक्शन नहीं हो रही, सिवाय इसके कि आप हेल्थ केयर के अंदर हैं या कोई स्टेम कैटेगरी के अंदर है तो थोड़ा बहुत उसका था।
हम्म। थोड़ा सा जॉब का भी वहाँ पे इशू मेरे ख्याल से कनाडा में है।
जो रिसेशन तो अपनी जगह पर है, जो लोग जाएंगे उनको पता चलेगा कि भाई कितनी जॉब है कितनी बाई लक किसी को मिल जाती है और ऐसे हो तो आसानी के साथ।
जी जी। बिल्कुल। हम्म।
बट लोगों का मकसद तो यही होता है कि किसी तरीके से सर्वाइव करके पासपोर्ट हासिल किया जाए।
हम्म।
अगर पासपोर्ट आपके पास आ जाता है तो फिर आप मिडल ईस्ट आ सकते हैं जॉब पैसा कमाने के लिए, जॉब करने के लिए।
बिल्कुल। हम्म।
तो सौ ऐसी चीज़ होती है। हमारा मकसद तो ये नहीं कि हम यहाँ के जो मामलात हैं, जो सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं, जो सिस्टम इश्यूज़ हैं, उससे कैसे डेविएट करके, कैसे स्केप करके चले जाएं और वहाँ के जो है ना जो दुनिया भर में, क्योंकि हम अभी कुएं के बैठे हैं, हमें पता नहीं कि बाहर लोग ज़िंदगी गुजारते कैसे हैं और वहाँ पर किस तरह से प्रिंसिपल्स को फॉलो होता है।
हम्म। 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 बिल्कुल ऐसा ही है।
अच्छे बुरे बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, लेकिन आपका ख्वाहिश यही होता है कि आप अपने से पीछे वाली कंट्री में तो नहीं जाएंगे, आप अपने से आगे वाली में ही जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है।
तो जो आगे वाली कंट्री वो बहुत सिविलाइज्ड हैं, बहुत ज़्यादा जगहों पर उनका जो है सिस्टम अच्छा है, अपॉर्चुनिटीज़ भी उसी वजह से अपॉर्चुनिटी भी है।
हम्म। हम्म। अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं। बिल्कुल।
जब सिस्टम अच्छा होगा तो अपॉर्चुनिटी ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र होगी ना आगे जगह।
हम्म। अच्छा सर, माशाल्लाह मैं देख रहा था आप एंटी फ्रॉड एडवोकेट भी हैं माशाल्लाह से। तो सर इसमें काफ़ी सारे लोग I hope के इस चीज़ को सुनना चाहेंगे कि अक्सर वो किसी कंसल्टेंट के पास जाते हैं अपना केस लेके और वही उनको बता दिया जाता है जी आप तो बस पैकिंग वगैरह अपनी स्टार्ट कर दीजिए और बस आप तो दो महीने तीन महीने के बाद आप तो बाहर बैठे होंगे। उसके बाद सर पता चलता है कि उनका केस जो है मिस हैंडल किया गया, उनके साथ बेसिकली फ्रॉड हुआ है। फ्रॉड इन that sense कि उनको वो चीज़ बताई नहीं गई और उनसे वो चीज़ वो सर्विसेज के मद में अमाउंट ले ली गई है। अब ऑब्वियसली आपको पता है कि एम्बेसी के हंड्रेड परसेंट गारंटी कोई देता नहीं है। अब एम्बेसी से जब वो वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है तो वो कंसल्टेंट ये बोलने का हामी होता है कि जी देखिए मैंने तो आपको बोला था कि ये तो लक पे डिपेंड करता है कि लगे ना लगे, बट सम how sir आपको पता है आप वेल एक्सपीरियंस है कि वो उस क्लाइंट के साथ बेचारे के साथ एक फ्रॉड हो जाता है। ऐसे लोगों को सर क्या करना चाहिए, उनके पास क्या ऑप्शंस हैं?
अच्छा, एक तो सबसे पहले आपने बड़ा अच्छा मुझे आज लक़ब दिए कि एंटी फ्रॉड consultant के तौर पर, तो और ये लग अच्छा इस, इसका बड़ा एक फ़ायदा तो हुआ है मार्केट के अंदर।
हम्म। हाँ। हम्म।
मैंने देखा, मैं टिकटॉक भी कभी देख लेता हूँ और दूसरी सोशल मीडिया पे भी चले जाता हूँ तो देख रहा होता हूँ कि कई लोगों ने, आपके आपके सवाल का जवाब देता हूँ लेकिन उससे पहले ये बताऊँ कि कई लोगों ने इसको एज अ हथियार भी यूज़ करना शुरू किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो को मैं देखता हूँ तो मुझे अंदाज़ा हो जाता है, मैं बहुत जो है ना वो ईजिली जज कर लेता हूँ और मेरा काम ही है इवेल्यूशन करना लोगों का, तो अल्लाह ने एक सलाहियत दी है तो मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि now people are playing with Islamic tactics और जो प्रिंसिपल जिसको आप कहते हैं कि ना फ्रॉड के ऊपर ज़्यादा बात कर लो तो जो है ना तो लोग ज़्यादा एतमाद, क्योंकि यार वो आदिल साहब को थोड़ा सा ये सही इंसान है, तो आपकी सोच है कि हमारे यहाँ किस तरह से लोग सोच पे काम करते हैं, ठीक है ना।
हम्म। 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 hmm. हम्म। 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 ताकि लोगों को लगेगा कि यही सही इंसान है। हम्म। हम्म। सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
और वो उनको शायद ये लगता है कि आदिल साहब शायद अपने जो है ना वो नाम काम के लिए कर रहे हैं। देखिए इज़्ज़त तो अल्लाह ने देनी है, जिसको समझ में आनी होती है ना वो खुद ही समझ जाता है कि ये बात बंदा सही कर रहा है नहीं कर रहा, ये घुमा रहा है या बना बनावटी है या बना के बात कर रहा है, तो वो खुद समझ में आती है।
हम्म। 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
आप चीज़ों से सीखते हैं, अपनी गलती से भी सीखते हैं, सही लेकिन चीज़ को पहुँचाना ये आपकी और मेरी ज़िम्मेदारी जब तक आप ज़िंदा हैं, ठीक है, तो वो आप पहुँचाएँ, काम करें।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन आपके सवाल के अंदर एक चीज़ जो थी वो ये है कि ना काम आपने किया और आखिर में कहा कि ये मेरी ज़िम्मेदारी नहीं थी। देखिए ये एज सच तो फ्रॉड में नहीं है, मैं इसको थोड़ा सा एडवोकेट ये कर दूँ कि इसलिए कि देखिए ये तो हम भी कह रहे हैं कि मैं जब किसी का केस लेता हूँ, लेकिन मुझे फ्रॉड कहाँ होगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
फ्रॉड ये होगा कि आप एलिजिबल ही नहीं थे
हम्म। एग्जैक्टली मेरा पॉइंट वही था कि आप हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अब, और मैंने आपका केस को ले लिया और बाद में आपको पता चला कि यार मैं तो एलिजिबल भी नहीं था और मेरे केस भी नहीं थे।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म।
या फिर फ्रॉड ये होगा कि मैं केस लूँ और केस लेने के बाद ये कहूँ कि भाई मैं आपके ये सारे सारे जाली डॉक्यूमेंट बना दूंगा, तो ये भी फ्रॉड है।
ये भी फ्रॉड है बिल्कुल।
या फिर लोगों को जो कि हुआ, जो मैंने बताया कि 2020 के बाद एक अपर साइड से कंपनी आई, कराची में भी उन्होंने इस्टेब्लिश किया और उन्होंने सबको एक रुका और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त टेक्निक की।
हम्म। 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 हम्म।
एक तो ये किया कि ना बहुत बड़े बड़े जो है ना बंगले लेकर और, और इंतहाई से ज़्यादा खूबसूरत ऑफिस बनाकर, जबकि इस इमिग्रेशन इंडस्ट्री में ऐसा सच नहीं होता था, हम भी बनाते लेकिन तो हमने बड़ा यार, हमने कहा सीखने वाली चीज़ है, अच्छी बात है, अच्छा एक रॉयल आपने जो है ना वो टच दिया, लेकिन रॉयल टच ऑब्वियसली फ्रॉड के लिए ज़्यादा आप इस्तेमाल कर रहे हैं ना।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो वो जब उन्होंने जब टच दिया तो लोग भागम भाग जाने लगे। अब ये लोगों का प्रॉब्लम है ना, अनटिल अनलेस जब मैं ये मैदान में आया तो काफ़ी लोगों का ये सहा <laughs> तो वो मैंने जो ना जो ये शहर को तोड़ने की कोशिश की, काफ़ी हद तक तो टूट गया, वो बहुत बहुत मजबूत होता है, ये इतना आसानी से नहीं टूटता।
हम्म। हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती भाई। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो जब आए तो उन्होंने यही किया कि जॉब ऑफर के नाम पर कनाडा में आप क्यों जा रहे हैं इन कंसर्न के पास, दस लाख रुपए मुझे दें और ये जॉब ऑफर ये देखें ये रही।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब लोगों को देखिए वही मैंने कहा वेरीफाई तो करना नहीं है ना, वो कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अब लोगों ने ठक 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 सबने जा जा के पैसे, जो बेचारा गरीब है अमीर है, जो क्वालिफाई करता है नहीं क्वालिफाई करता, सबको लाइन दे दे।
हम्म।
आपने करोड़ों अरबों रुपए बना लिए साथ।
वो वाइंड अप करके भाग गए।
वो भागे नहीं, वो तो उनका तो खर्च नहीं होता, तो धर लिए गए जो बहुत सारी शिकायतें जब जमा हो जाती तो, तो कहने की बात।
हम्म। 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 हम्म।
और अभी भी उनके बहुत सारे मतलब ना जब आप काम करते हो तो चेले तो बहुत होते हैं वो।
हम्म।
आ, ये भी एक कॉन्सेप्ट है, मैं आज लोगों को बता देता हूँ, ये भी एक कॉन्सेप्ट है क्योंकि बहुत से कंपनी से सीखा है, जैसे आपके बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं मार्केट में रहने के लिए कि अपना ब्रांड तो चल रहा है बहुत महंगा है, वो अपने ही कंपनी का दूसरा ब्रांड बना देते हैं और कम में।
बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसा ही। हम्म। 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 हम्म।
एक्चुअली तो ठीक है टेक्निक कि आप क्या करते हैं कि ना वहाँ नहीं जाएगा तो एक सब ब्रांड आएगा अपनी जेब में ना, अपने ही जेब में आएगा, ठीक है, हो सकता है, करना चाहिए, एथिकल नहीं समझता मैं, लेकिन वो कर सकते हैं आप।
एक सब ब्रांड सब ब्रांड हो गया लेकिन पता नहीं किसी को। हम्म बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम्म।
तो लेकिन ये काम इमिग्रेशन में भी आना शुरू हो गया, होने लगे लोग कि एक नाम जो फ्रॉड कर रहा था या तो वो बंद हो गया है, नहीं चल रहा है, या उसके ऊपर रिव्यूज़ ख़राब आना शुरू कर दें, चार दुकानें और खोली हुई हैं ए बी सी डी,
अच्छा। ताकि एक अगर ख़राब हो तो दूसरा हमारे पास पहुंचा दो।
तो दूसरा वहाँ से कैप्चर कर लेगा, वो बोले हाँ तो ख़राब ही है। तो हमारा तो आपको पता है कि दिमाग कितना अच्छा चलता है।
हम्म। हम्म।
तो ये ये सारी चीज़ें हैं, क्योंकि लोग भी कहते हैं ना अगर कोई अगर चांद पे भी चले आए तो शायद हो सकता है कि वो पाकिस्तानी बैठा हुआ हो एक पहले से। <laughs> तो तो अब तो ये अब तो ये कॉन्सेप्ट तो हम इस तरह की जब चीज़ों पे जब काम करते हैं तो वो फिर हमारे लिए जो है ना वो वो फिर एट the देखिए सस्टेनेबिलिटी फिर नहीं रहती।
सही कह रहे हैं। हम्म हम्म हम्म।
जैसे हमने मैंने बताया कि बंद हो रहे हैं चीज़ हो रही हैं कब तक करेंगे आप और कब तक बचेंगे?
नहीं सर, वो क्लाइंट बेसिकली उसके पास, जैसे आपने मेरा सवाल सही पकड़ा कि अगर किसी के साथ ऐसे ज़्यादती हुई है कि उसको बोला गया कि आप एलिजिबल हो और बाद में उसको पता चला है उसका केस रिजेक्ट होने के बाद या वीज़ा ना मिलने के बाद पता चला है कि यार आप तो एलिजिबल थे ही नहीं।
हाँ जी। हम्म हम्म। हाँ वो दो ही हाँ हाँ हाँ
जैसे आप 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 जैसे किसी कंसल्टेंट के पास आता है, आपको वो केस अपना दिखाते हैं, आप उसको बताते हैं कि सर आप तो एलिजिबल थे ही नहीं, ये तो जिसने आपके साथ किया है बेसिकली गलत किया है, वो उसके पास क्या ऑप्शंस हैं?
हम्म हाँ जी ऐसा होता है बहुत जगह। देखिए रिफ्यूज़ल होते हैं हमारे पास भी होते हैं लेकिन मैक्सिमम बंदे जो है वो जाकर इसलिए भी जो नहीं करते कि मेहनत नजर आती चीज़ें होती हैं कई जगह पर होगा उनका राइट है वो कह सकते हैं बट कोई एक शख्स ये खड़े होकर नहीं कह सकता कि वो फ्रॉड कर दिया था।
हम्म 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 हम्म
देखिए इलाज करते हैं बड़े डॉक्टर्स भी होते हैं कभी लेकिन आप फ्रॉड के आंसर में नहीं आएंगे ये आपने देखना होता है।
हम्म हम्म
आपने किसी को जानबूझ कर नहीं रिफ्यूज़ किया या गलती से नहीं किया या आपको पता नहीं था आपकी कॉम्पिटेंस आपका डोमेन नहीं था और आपने केस ले लिया।
हम्म हम्म हाँ सही।
ये भी होता है ये सॉफ्ट उसके अंदर कह सकते हैं इसके अंदर।
हम्म
तो इन सब चीज़ों को भी देखना चाहिए कि लोग प्रॉपर काउंसलिंग करें और उसके बाद फिर अपनी अपनी सेल्स की टेक्निक्स को यूज़ करें।
हम्म
पहले पहले सेल्स की टेक्निक को यूज़ नहीं करें सबको कह रहे हैं आपका हो जाएगा।
बेसिकली हम्म हम्म हम्म
हाँ हो जाएंगे आप चार छः महीने में तो आप जा रहे हैं। ये पहले तो बहुत होता था अब तो ये मेरे बोलने से भी बहुत ज़्यादा जो है वो काफ़ी फ़र्क पड़ गया है।
हम्म हम्म
लोग एजुकेट हो गए कंसल्टेंट्स को मैंने एजुकेट कर दिया कि कैसे काम करना चाहिए कैसे अपने आप को पोर्ट्रे भी करना चाहिए।
हम्म
तो इल्ला माशाल्लाह सारे लोग फिर जो था हाँ ऐसा ही।
Don't say yes to anyone basically.
और नो करना वैसे ही मुश्किल काम है।
हाँ।
आते हुए पैसा बंदा आया हुआ है भाई अली आए हुए और ये जी जी ये ये ऐसी बात है आपने बात की कि मैं ये क्लाइंट अच्छा कई क्लाइंट ऐसे होते हैं हम हमारे यहाँ तो आपको पता है कितना माशाल्लाह साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स कितना आ रहा है।
नो लोग सुनना भी नहीं चाहते सर, लोग सुनना भी नहीं चाहते नो। हाँ। हम्म हाँ।
<laughs> तो कराची में हर बंदा परेशान है और जो ना उसके बाल खड़े हुए हैं बिल्कुल ना।
हाँ। हम्म
तो ऐसे ऐसे लोग आते हैं मेरे पास जो है ना वो बिल्कुल सीरियस।
हम्म
अब मैं बड़ा लाइट मोड में जो है ना वो मीटिंग करने वाला आदमी हूँ तो मैं करता हूँ तो वो बहुत तो मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि ये घर से ही जो है ना शायद पिट के आए हुए हैं या कुछ ऐसा कोई सीन हुआ हुआ है बहुत ज़्यादा होता है।
हम्म हाँ या कुछ थोड़ा सा वो होता है ना, थोड़ा सा ऊपर से आने की कोशिश करते हैं, हमें तो जी पता है ये कैसे होता है।
हाँ या ये भी होता है वो बहुत सीरियस और देख हाँ वो इस तरह की चीज़ें तो मैं नहीं लेता इसलिए कि देखें एक बात है कि रिस्क उन्होंने उसने मुझे तो देना नहीं है।
हम्म
जब आप ये बनाए तो आप बहुत चौड़े हो जाते हैं आपको ये फेथ बनाना पड़ेगा कि मुझे रिस्क तो ये देने का है, करने वाला होगा तो उसको अल्लाह ताला उठा के खुद ही ले भी आएगा।
हम्म
तो फिर आप जोर ही नहीं लगाते।
बिल्कुल सही बात की आपने। हम्म
मैं कतन ज़्यादा जोर नहीं लगाता अपने सेल्स को करने के लिए, छोड़ देता हूँ कि भाई आप करना चाहें मेरे स्किल से मेरे पास इतना पोर्टफोलियो आ गया है ना, इतना बीस साल से ज़्यादा मैंने टाइम दे दिया है।
हम्म हम्म
अब भी अगर मैं बैठ कर ये बातें करूँगा कि आपने इससे पहले केस किया है, अभी सवाल होते हैं यार आपकी कमी है, रिसर्च की कमी है।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि मैं अब ये बात कहने का कायल भी हूँ और मैं अब कह भी सकता हूँ कि यार आप बड़े से बड़े डॉक्टर का नाम लें, मैं तो वैसे वैसे ही डॉक्टर साहब का नाम ले रहा होता हूँ कि उनका अब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपसे ये पहले पूछेंगे आपने इससे पहले किया है, मजाक वो होगा, बोले कि यार तुम तुम्हें पता होना चाहिए ना, तो मैं कितना, मैं छोटा मोटा कोई कंसल्टेंट हूँ, अभी यंग हूँ, मैं अभी काम कर रहा हूँ, तो फिर आप पूछेंगे सर आपने इससे पहले कि मेरी बिल्कुल मेरी प्रोफाइल डिटो प्रोफाइल के मुताबिक किया आपने।
हम्म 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 आपने करवाना करवाना, नहीं करवाना। हम्म। हम्म। हम्म।
यार डॉक्टर हूँ, इलाज करना जानता हूँ, दुनिया के अंदर डेढ़ सौ ऑक्यूपेशन हैं, सबका पहले करना मुझे ज़रूरी थोड़ी है।
हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो ये सारी चीज़ें जो है ना एजुकेट करने से आती हैं। जब लोगों को पता चलता है कि भाई क्या है, प्रोफाइल का क्या काम है, पिटिशन को कैसे आपने करना है, वो सारी चीज़ें जब आप हैंडल करें तो आप किसी भी अच्छे डॉक्टर को ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस वजह से जो है ना वो फ्रॉड की बहुत सारी जो किस्में हैं वो बहुत सारी मैंने सॉफ्ट स्कैम के बारे में लोगों को बताया, ये कोई वर्ड है भी नहीं एक्चुअली, लेकिन मैंने उनको बताया कि भाई इतने आसानी के साथ और इतना सॉफ्ट तरीके से लोगों को लेके जाते हैं या करते हैं तो वो बंदे हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी रह जाती है बात आपकी सर्विसेज की।
हम्म।
अब मैंने कहा ना शुरू में आपको बताया कि हम अनफॉर्चुनेट भी है ना।
हम्म। हम्म।
देखिए आप आप अगर किसी जगह पर के एफ सी हो गया, मैकडोनल्ड हो गया या कोई बड़ी कंपनीज में खाना खाने जाते हैं या कोई चीज़ लेने जाते हैं, अगर आपको कोई चीज़ ख़राब निकल आती है तो क्या आप उसको बहुत ज़्यादा अब्यूज़ करना शुरू कर देंगे या कहेंगे ये फ्रॉड है?
नहीं।
जब ब्रांड है तो गलती भी हो सकती है, चीज़ें उसे कंप्लेन करेंगे या वही करेंगे, रिव्यू दे देंगे या आप कंप्लेन कर देंगे, चीज़ें कर देंगे, लेकिन हम बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं क्योंकि सेंसिटिव बिजनेस है, फ्रॉड दिस एंड दैट, और अपने अखलाक से भी गिर जाएंगे कई जगह पर।
हम्म। अब ज़्यादा उस उस बारे में कंप्लेन कर देंगे। हम्म। रिव्यू दे देंगे। हम्म। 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 सही कह रहे हैं आप।
और लोगों को मुझे नहीं मिला इतना, लेकिन मुझे जितना भी मिलता है तो मुझे समझ में आ जाती है कि भाई इंटेंशंस क्या है लोगों की।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम्म। हम्म।
अब एक शख्स जो आप नाराज़ अगर हो गए फॉर एग्जांपल, तो वो कोशिश ये करेगा कि जाके ना इसकी ऐसी की तैसी कर देता हूँ मैं, क्या होगा, मैं जो है जाकर जो है ना वो यहाँ यहाँ लिखता हूँ, ये लिखता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कि आप एक कंपनी, आप मैं मैकडोनल्ड के ऊपर तो जाकर या किसी भी कंपनी के ऊपर जाकर जो है ना वो स्प्रेड भी करूँगा तो उसको तो नहीं फ़र्क पड़ता, मेरा ही चेहरा ख़राब होगा या मैं उसका कितना डैमेज कर दूंगा।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो हमारे यहाँ होता है ये कंसल्टेंट चूँकि सॉफ्ट टारगेट है, मैं इसको यूँ यूँ करूँगा तो उसको तो बड़ा नुकसान होगा।
हम्म। हम्म।
आपके नुकसान करने से ज़्यादा जो है वो बचाने वाला मेरे पास मौजूद है जो ऊपर बैठा हुआ है।
हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो मुझे इसलिए डर नहीं है, फ़र्क नहीं है। मैं जब जिस दिन मैं गलत काम करूँगा उस दिन मेरे साथ खुद ही सब कुछ हो जाएगा।
हम्म। क्योंकि सर कुछ लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट भी नहीं कर पाते ना, नो को बेसिकली रिजेक्शन को भी एक्सेप्ट नहीं कर पाते।
नो नहीं होता।
उनका सारा जो एक मलबा होता है वो कंसल्टेंट के ऊपर भी डालने की कोशिश करते हैं।
हाँ, वो क्या शायद कहते हैं ये कॉम्पिटेंसी में कई बहुत मुझे जोर, मुझे नो पे ज़्यादा जोर लगाना पड़ जाता है।
जी। हम्म। हम्म।
है सर आपकी भलाई के लिए।
लोग लोग सुनना भी नहीं चाहते।
<laughs> नहीं सर, वो यही होता है, अच्छा अच्छा सब सुनना चाहते, नहीं नहीं वो तो कह रहा है, ये आर्गूमेंट देते हैं, वो तो कह रहा हो जाएगा, तो भाई मैं भी तो कह सकता हूँ हो जाएगा, मुझे भी तो पैसे चाहिए, जब मेरा एक्सपीरियंस भी है, चीज़ें भी है,
हम्म। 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 वो तो कह रहे हो जाएगा। बिल्कुल। ये समझने वाले के लिए बात है कि आप नो क्यों कह रहे हैं और वो येस क्यों कह रहा है।
वो भी ऐसे कर रहे हैं तो उसको कर लें।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल।
अगर मुझे लगता है या लगेगा कि भाई मेरी डोमेन से बाहर है या एक्सपर्टीज से बाहर है, अगर वो कह रहा है तो मैं कहूँगा ठीक है उनसे करा लें, अच्छी बात है वो तो फिर।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर अननेसेसरी कोई कर रहा तो वो फिर गलत है, वो सिर्फ और सिर्फ सेल्स के ऊपर ये बात होती है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें जो है वो उजागर करने की भी ज़रूरत होती है।
सही कह रहे हैं। हम्म।
और आप जैसे आप लोग माशाल्लाह अच्छा काम कर रहे हैं बिज़नेस के, और बिज़नेस के एथिक्स को समझने के लिए भी ज़रूरत होती है।
हम्म।
मैं भी सीखूँ और लोग भी सीखें और उसको उसके मुताबिक कोशिश करें।
बिल्कुल। सर लास्ट में आप क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारी ऑडियंस को अपने वर्क के हवाले से, कंसल्टेंसी के हवाले से, जो लोग बाहर जाना चाहते हैं उसके हवाले से, और कोई बिजनेस एथिक्स के हवाले से?
देखिए, कोशिश तो ये करें पहले कि जो इस वक्त अपॉर्चुनिटी है उसको अवेल करें।
हम्म।
कुछ लोग जो है ना वो ट्रक के बत्ती की तरह जो है ना वो पीछे पर चले जाते हैं, एक ही जगह पर, जैसे ऑस्ट्रेलिया देख रहे हैं तो ऑस्ट्रेलिया ही देख रहे हैं।
हम्म।
मेरी एडवाइस ये होगी लोगों को कि आप कोशिश करें कि जैसे E B two N I W एक अच्छा प्रोग्राम है, क्योंकि अब बहुत सारे सवाल ये भी उठ रहे हैं कि ट्रम्प आ गया तो क्या होगा। तो मेरा अपना ओपिनियन ये है, क्योंकि ओपिनियन बेस्ड ये, कोई आपके पास कोई लिखी हुई कभी तो किताब नहीं, ट्रम्प ने आने के बाद क्या करना है और ये इस प्रोग्राम को ई बी टू को चलाना है नहीं चलाना है।
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही है।
तो E B two N I W का जो भी फैसला होगा, अव्वल तो उनके पास सिर्फ ये इशू तो नहीं है ना ये कि इसको एड्रेस करेंगे, बहुत सारे इशू को करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म हम्म।
तो एक तो ये जहन में रखें कि ट्रम्प के आने के बाद आपको ये ज़्यादा फील होगा कि वो इलीगल इमिग्रेंट के ख़िलाफ़ है, जैसे होना भी चाहिए एक अच्छे you know उसको प्रेसिडेंट को या हुक्मरान को, तो वो इलीगल इमिग्रेशन, ये आप लीगल इमिग्रेशन के ऊपर आ रहे हैं और हाईली स्किल को वो टारगेटेड है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
सिर्फ ये ज़रूर हो सकता है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन चेंज होती है, जो बाइडन की हुई है अब उनके की, तो शायद हो सकता है वो या तो लीनियंसी एडमिनिस्ट्रेटर्स आ जाएँ या सख्त वाले आ जाएँ, प्रोग्राम बंद होने वाला नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए ई बी टू को सबसे ज़्यादा रख सकते हैं। जर्मनी की जॉब सर्च की अपॉर्चुनिटी है। और एक और जो चीज़ है जो लोग बिजनेस के ऊपर हैं, वो हमने नहीं किया, हम लास्टली में फिर भी इसको कवर कर देता हूँ आप लोगों को कि यूएस के अंदर एल वन वीज़ा है जो इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र या जो लोग कंपनी होल्ड करते हैं वो लोग जो हैं अपनी कंपनीज बनाकर और एक बहुत ही कम इन्वेस्टमेंट के ऊपर बीस पच्चीस हज़ार डॉलर का आपका खर्चा आएगा, सब्सटेंशियल आपको जो है वो इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ेगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो एल वन वीज़ा के ऊपर भी तवज्जो की जा सकती है, जिसका टाइमलाइन बहुत ज़्यादा कम है कंपैरेटिवली ई बी टू के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और साथ साथ ई टू वीज़ा है जो कि सब्सटेंशियल आपको बिजनेस के, के अंदर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है।
हम्म। सही।
और एक आपने जो पूछा था कि अब E E B E B one A के बारे में, तो वो वो बेसिकली जो है वो वीज़ा हाईली स्किल्ड लोगों के लिए है जो एक्सेप्शनल एबिलिटी भी रखते हैं, same like N I W, लेकिन ये उससे भी ज़्यादा हाईली हो जो कि आपके नेशनल इंटरनेशनल एक्लेम के साथ हो, जैसे कोई एथलीट है, और ये ज़्यादा बिजनेस और आर्ट्स इन लोगों के ऊपर और रिसर्चर्स उन लोगों के लिए ज़्यादा वर्केबल होता है, और मीडिया से रिलेटेड लोग हैं, लेकिन आपके जो जो क्लेम्स हैं वो बहुत ही इंडोर्स्ड हुए हुए होना चाहिए।
जी जी। हम्म। हम्म। ट्रू।
तो ये ये सारे प्रोग्राम ऐसे हैं जिनको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है।
हम्म।
अच्छे कंसल्टेंट्स मौजूद हैं, उनके पास जाएँ। अगर आपने कंसल्ट रियली लेना है, डू योर ड्यू डिलीजेंस.
हम्म।
और सबसे ज़्यादा मलहूज़ ख़ास जो आखिर में मैं बताऊंगा, जो कि एथिक्स भी है, चीज़ें भी हैं, वो ये है कि जब आप किसी कंसल्टेंट के पास जाएं तो ये देखें कि उसका सारा का सारा जोर सेल्स पे नहीं है, क्योंकि इतने छोटे से पॉडकास्ट में बहुत ज़्यादा मैं ट्रेन नहीं कर सकूंगा, लेकिन ये बता दूंगा कि सेल्स पे नहीं है, और उससे मिलने के बाद भी दो या चार लोगों से मिल लें एंड डिसाइड your self.
हम्म। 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 बिल्कुल, एक अपना मार्केट रिसर्च लाजमी रखें।
हाँ, रिसर्च, मार्केट रिसर्च करें एंड डिसाइड योर सेल्फ कि किससे करना चाहिए। अगर दो पैसे ऊपर भी देना पड़ रहे हैं और उसकी वैल्यू अगर है तो फिर आपको उसको लेना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल सर, सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारी पॉडकास्ट में आने का। हमारे साथ Adil Ismail साहब मौजूद थे Superior Consulting से, और ये उम्मीद है कि आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव पॉडकास्ट होगी। जो लोग भी पाकिस्तान से माइग्रेट करना चाहते हैं, जो फैमिलीज़ जाना चाहती हैं, जो स्टूडेंट्स जाना चाहते हैं, और जैसे कि यूएस प्रोग्राम्स के बारे में, जर्मनी अपॉर्चुनिटी कार्ड के बारे में आदिल साहब ने बताया, ये तमाम डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मेंशन कर दूंगा। इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स, इनके वेबसाइट और तमाम चीज़ें जो है मेंशन होगी। नेक्स्ट पॉडकास्ट में इंशाल्लाह आप लोगों के साथ फिर दोबारा मुलाकात होगी किसी दूसरे बिजनेस पर्सनालिटी के साथ, किसी दूसरे कारोबार को डिस्कस करने के लिहाज से। अपना ख्याल रखिएगा। मैं Ali Qasim, अल्लाह हाफ़िज़।